हेलो फ्रेंड्स, कैसा है सब लोग? तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कराऊंगा जो आपकी लैंग्वेज आती है एग्जाम के अंदर हिंदी। देखिए, सिर्फ आपकी हिंदी से संबंधित ही आपके टॉपिक या कंसेप्ट नहीं है जो मैं आज की वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं, क्योंकि आज आपके सामने मैं चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो पेपर सेकंड हो, दोनों को ही यहाँ पर आपको डिस्कस करने वाला हूँ। क्योंकि जो आपकी लैंग्वेज होती है, चाहे आपने हिंदी ली हो, इंग्लिश ली हो, संस्कृत ली हो, कोई भी लैंग्वेज ली हो, सेम पैटर्न है, सेम टॉपिक आते हैं। बस क्या होता है, कोई चीज़ यहाँ पर हिंदी में लिखी हुई है, वहाँ पर आपका संस्कृत में लिखी होगी, या आपकी इंग्लिश में लिखी होगी, या आपकी एक्स वाई जेड कोई भी लैंग्वेज में आपकी लिखी होगी, बट सेम आपके यही टॉपिक आपको देखने को मिलता है। तो मेरा मानना है अगर आप लोगों ने हिंदी अच्छे तरीके से तैयार कर ली, दूसरी लैंग्वेज आपकी अपने आप ही हो जाती है, बट आपको उसको थोड़ा ट्रांसलेट करना आना चाहिए, आपकी लैंग्वेज की समस्या खत्म हो जाएगी। तो मेरे सामने पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों ही है, जो भी आपका सीटेट का एग्जाम हुआ था। ऑलरेडी मैंने इस जो आपका सीडीपी का पेपर है, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों का ही डिस्कशन कर दिया था। आपको बताया था कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन को पूछने की लैंग्वेज कैसी है। अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए, यूट्यूब पर मैंने उसको करा दिया है सीडीपी को। आज मैं आपको हिंदी के बारे में बताऊंगा और ना सिर्फ हिंदी का आपको पता लगेगा, बल्कि आपको पता लगेगा कि सीटेट के एग्जाम में जो आप लोग दो लैंग्वेज लेते हो, कोई भी आप लोग दो लैंग्वेज लेते हो तो उसके अंदर किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से टॉपिक आता है, कौन कौन सी चीज आपको देखने को मिलती है और इस बार के पेपर के अंदर कैसा लेवल देखने को मिला था। और जो बच्चे मेरे से हर बार सीटेट पढ़ते हैं, आप लोग उनसे पूछ लेना कि जो मैं पैडागोजी कराता हूँ या लैंग्वेज जो आपको कराता हूँ, तो ज़्यादातर चीज़ें आपको जो मैं कराता हूँ वहीं से आपको देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो चलिए पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों के इनके भी सेम टॉपिक है, सेम कंटेंट है, सेम प्रकार की आपकी लैंग्वेज पूछी जाती है, तो आप लोगों को दोनों ही अटेंड करने हैं। और मैं यहाँ पर आपकी जो आज का पेपर है, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड, उसको यहाँ पर आप लोगों से डिस्कस कर लेता हूँ। ठीक है जी, गुड इवनिंग सभी को, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। ठीक है, अभी हमारी आ, आज मैं हिंदी का कर रहा हूँ, कल मैं आपको ईवीएस का करूंगा और उसके बाद फिर हमारी रेगुलर क्लास शुरू हो जाएगी जो पर्टिकुलर अलग अलग सब्जेक्ट की और जो मेरी डेली आपकी आठ बजे क्लास शुरू होती है। ठीक है, चलिए भाई, और यहाँ पर जिन बच्चों ने जैसे अभी तक कोर्स नहीं लिया तो आप लोग यहाँ पर कोर्स ले सकते हो, क्योंकि बच्चों के ज़्यादातर यही मैसेज आते हैं कि सर कंटेंट के लिए जैसे पीवाईक्यू के लिए कोई किताब लेनी हो या बाकी जो अलग अलग सब्जेक्ट है उनको थोड़ा डिटेल में पढ़ना हो, तो एप्लीकेशन के ऊपर ऑलरेडी क्लास स्टार्ट हो गई है, तो जिनको लेना है तो आप लोग जाकर ले सकते हो। अभी भी आपका डिस्काउंट चल रहा है। ठीक है, चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो पेपर सेकंड हो, फिर आपको सीटेट में एक रुपया भी खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, और जो बच्चे अपना यूट्यूब से तैयारी करना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दो दिन के बाद फिर मेरी रेगुलर क्लास शुरू होने वाली है ये पेपर डिस्कस होने के बाद। ठीक, चलिए मैं शुरुआत कर लेता हूं अब यहां से आपकी। ये कोर्स आपको SACHIN ACADEMY ऑफिशियल एप्लीकेशन के ऊपर मिलेगा। ठीक है, देखिए एक चीज और आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ चाहता हूँ, पूरे देश भर के अंदर मेरे नाम से पता नहीं कितने चैनल बने हुए हैं, कितनी एप्लीकेशन बनवा दी है, व्हाट्सएप ग्रुप बन गए हैं, तो प्लीज फेक के चक्कर में मत रहना। सिर्फ मेरा यही यूट्यूब चैनल है जिस पर मैं पढ़ाता हूँ और ये मेरी एप्लीकेशन है जो सिर्फ मेरी एप्लीकेशन है। किताब मैंने अभी तक लॉन्च नहीं की है, तो जितनी भी किताब आपको मार्केट में मेरे नाम से मेरे चेहरे के साथ दिखते हो सब फेक है, तो प्लीज उनसे आप लोग यहाँ पर बचना। ठीक है, चलिए मैं पहले पेपर वन के आपके जो हिंदी पैडागोजी होती है या इसको मानकर चलिए जो आपकी लैंग्वेज पैडागोजी होती है, कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे उनको डिस्कस करूंगा, क्योंकि जो आपका लैंग्वेज का सेक्शन आता है आपका तीस नंबर का, तो तीस नंबर में से आपको पता ही है कि तीस नंबर में पंद्रह में आपके दो पैराग्राफ आ जाएंगे, मतलब जिसको आप गद्यांश या काव्यांश कहते हो, इंग्लिश के अंदर अनसीन पैसेज कह देते हो, और बाकी के पंद्रह नंबर में आ जाती है आपकी पैडागोजी देखने को मिल जाती है। तो मैं आपको पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड की पैडागोजी आज की वीडियो के अंदर कराऊंगा, क्योंकि पैराग्राफ को कैसे करना होता है वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, ये एक बार फिर से आपको बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं भाई, इनको पोल भी दे दो साथ के साथ, और आप लोग भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करना। देखिए इतनी चीज और मैं आपको कह दूं, अगर आज की वीडियो के अंदर आपका एक भी नंबर नहीं आया ना, कोई बात नहीं, लेकिन जैसी मेरी डेली क्लास शुरू होगी तो आप लोगों को फील हो जाएगा एग्जाम तक कि आप लोगों के कितने नंबर आने वाले हैं। तो ईमानदारी से पूरे के पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, देखना आपकी तैयारी कितनी हो गई है, कम नंबर आए कोई बात नहीं, ईमानदारी से आप लोग मुझे वीडियो के एंड में बताना, ठीक है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर शुरुआत कर लेता हूं। सबसे पहले आपके सामने स्क्रीन पर आ गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आंसर देना आप साथ में। देखिए क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, उस युक्ति का चयन कीजिए जो नीचे दिए गए उदाहरण से मेल खाती है। क्या उदाहरण यहां पर दिया हुआ है? मैं भाषा पर ध्यान केंद्रित रखती हूं, मैं इस बात का पूरा ध्यान रखती हूं कि यह सही हो, ठीक है। अब यहां पर आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला आपको दिया हुआ है ट्रांस लैंग्वेज। अब देखिए ट्रांस लैंग्वेज यार एक ऐसा आपका टॉपिक है जो हर बार आपकी लैंग्वेज के अंदर आता है। इंग्लिश उठा लो, संस्कृत उठा लो, कोई भी आपकी लैंग्वेज उठा लो, ट्रांस लैंग्वेज आपको देखने को मिलता है, ठीक है। ट्रांस लैंग्वेज यानी कि लैंग्वेज का ट्रांसफर, ठीक है, यानी जो आपकी मल्टीलिंगुअलिज्म, बहुभाषावाद आपने देखा होगा, ठीक है, जब एक भाषा दूसरी भाषा को सिखाने में यहाँ पर हेल्प करी, यानी कि भाषा का एक भाषा से दूसरी भाषा में ट्रांसफर हो रहा है तो आपका ट्रांस लैंग्वेज हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हमारे देश के अंदर जो विविधताएं देखने को मिलती है क्लासरूम के अंदर या देश के अंदर अलग अलग भाषाएं देखने को मिलती है, बहुभाषिकता यानी मल्टीलिंगुअलिज्म का कंसेप्ट देखने को मिलता है, और हमेशा इसको आपको महत्वपूर्ण मानना है, ठीक है। तो एक लैंग्वेज की मदद से, जैसे मदर टंग की हेल्प से आप दूसरी भाषा में ट्रांसफर करो, दूसरी भाषा सीख रहे हो। बट ऐसा तो कुछ हो नहीं रहा जो यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, वहां पर तो सीधा कोई भी है वो अपनी लैंग्वेज के ऊपर ध्यान केंद्रित कर रही है और इस बात पर फोकस कर रही है कि भाई यह सही हो, इसमें कोई गलती ना हो, ठीक है। याद करना, याद वो कर ही नहीं रही है, वो तो फोकस कर रही है कि मेरी लैंग्वेज सही प्रकार की हो, ठीक है। या फिर आपका रिपीट कर रही है, तो क्या रिपीट कर रही है कुछ भी चीजें? जी नहीं, वो सिर्फ यहां पर चीजों को बोल रही है और सोच समझ कर बोल रही है। कहते हैं ना कि बोलने से पहले सौ बार तोलना चाहिए, तो यहाँ पर तोल तोल कर जब अपनी भाषा को यहाँ पर बोल रही है। और यहाँ पर आपका स्व निरीक्षण, खुद का यहाँ पर निरीक्षण कर रही है। जैसे मैं आप लोगों को यहाँ पर पढ़ा रहा हूं तो एक एक शब्द मेरा बड़ा महत्वपूर्ण होता है। मान लीजिए मेरे मुंह से कुछ गलत भी निकल गया ना, और बाई चांस गलत निकल गया, उसका बड़ा नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा आप लोगों के ऊपर। तो हम लोगों को बड़ा सोच समझ कर आपके सामने बोलना पड़ता है। तो अपना खुद का निरीक्षण करना होता है कि यार मैं ये चीज सही बोल रहा हूँ, ये एग्जाम्पल सही बता रहा हूँ, ये टॉपिक सही बता रहा हूँ, ठीक है। तो आंसर आपका फोर्थ आंसर यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। ये जितने कंसेप्ट है इनको हम लोग डिटेल में समझेंगे। और देखिए अभी आप लोगों को जितनी मैं चीजें बता रहा हूँ इससे आपकी काफी चीज क्लियर होगी। कई क्वेश्चन तो एग्जाम में आपको यही से भी देखने को मिल जाएंगे, और जब पर्टिकुलर क्लास होगी तो उसमें भी आपको फील शुरू हो जाएगा, ठीक है। चाहे आपने पेड क्लास में ली हो, चाहे इसमें भी आप देख रहे हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन।
कक्षा सेकंड के विद्यार्थी एक कविता गा रहे हैं, कौन सी कविता है? यह मेरी नाक है और यह मेरे कान है, ठीक है। यह कविता गाते समय वे शरीर के जिस अंग का नाम लेते हैं उस अंग को टच यानी स्पर्श भी करते हैं। अध्यापिका किस विधि का यहाँ पर प्रयोग करके उनको सिखा रही है? तो आपके एग्जाम के अंदर लैंग्वेज के अंदर कोई भी लैंग्वेज हो उसके अंदर आपकी टीचिंग मेथड्स यानी कि आपकी विधियां पूछी जाती है, ठीक है। चलिए, पहली विधि आपकी विभिन्न दर्शन ग्राही, तो दर्शन ग्राही की बात नहीं हो रही, सुनकर आपकी भाषिक वाले की भी बात नहीं हो रही, संप्रेषणात्मक भाषा शिक्षण भी नहीं हो रही। संप्रेषण मतलब कम्युनिकेट करना, तो कम्युनिकेट करना जो संप्रेषण होता है एक चक्रीय प्रक्रिया होती है, बोलने वाले से निकलेगी, ठीक है, सामने वाले के पास जाएगी, आपसे फीडबैक मिलेगा, फिर मेरे पास आपकी आ जाएगी, ठीक है। यानी मेरे सामने मान लीजिए कोई भी खड़ा हो, या तो हमारी ऑनलाइन क्लास है, तो आपकी एक चक्रीय प्रक्रिया के रूप में चलती है। बट ऐसा यहाँ कुछ भी नहीं है, यहाँ पर तो सिंपल सा है, क्लास सेकंड का बच्चा कह रहा है कि यह मेरी नाक है और यह मेरे कान है, इस बात को यहाँ पर कह रहा है। तो यहाँ पर फोर्थ आपके सामने लिखा हुआ है समग्र भौतिक प्रक्रिया, जिसको इंग्लिश में नाम आता है इसका टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स, ठीक है, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स। इसलिए मैंने कहा कि जो आपकी आज मैं आपको हिंदी करा रहा हूं, ये सारी लैंग्वेज के अंदर आपको काम आएगी, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स। अब देखिए इस मेथड के अंदर क्या होता है, टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स के अंदर यहाँ पर जो टीचर होता, होता है वो बच्चों को निर्देश देता है, इंस्ट्रक्शन देता है, ठीक है। यहाँ पर क्या काम करता है, जो भी आपका टीचर होता है तो टीचर बच्चों को क्या देता है, इंस्ट्रक्शन, यानी कि कुछ भी निर्देश देता है। मान लीजिए कोई कविता पढ़ा रहा है, पाठ पढ़ा रहा है, एक्स वाई जेड कुछ भी करा रहा है, और उसको निर्देश देने के बाद बच्चे उसके प्रति फिर रिस्पॉन्स करते हैं, यानी प्रतिक्रिया करते हैं। जैसे यहाँ पर बच्चे क्या काम कर रहे हैं, रिस्पॉन्स यहाँ पर कर रहे हैं, वो यहाँ पर खुद एक कविता पढ़ रहे हैं या टीचर भी कविता पढ़ा सकता है, कोई भी पतंग उड़ी पतंग उड़ी, ठीक है, या कुछ भी जो भी कविता पढ़ानी हो, तो जैसे यहाँ पर वो अपनी कविता पढ़ रहे हैं कि यह मेरी नाक है, यह मेरे कान है, तो बोल भी रहे हैं, इंस्ट्रक्शन भी दे रहे हैं और साथ के साथ रिस्पॉन्स यानी कि प्रतिक्रिया भी यहाँ पर कर रहे हैं। तो ये आपके निर्देश के बाद जो आपका रिस्पॉन्स होता है, यही आपकी टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स आपका मेथड होता है जो यहाँ पर ये वाले बच्चे कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं कहूँ आप लोग यहाँ पर ईमानदारी से पढ़ोगे तो आप लोगों का स्कोर 150 में से 150 आ जाएगा। मैंने यहाँ पर इंस्ट्रक्शन आपको दिए तो आप लोगों में से पढ़ते पढ़ते कई लोग यहाँ पर नाचने लगे, वाह भाई मजा आ गया, मजा आ गया। तो मैंने बंदरों की तरह आपको नचा दिया, यानी आपने क्या काम करा, रिस्पॉन्स करना आपने यहाँ पर शुरू करा, ठीक है, बंदर बंदरिया जो भी आप लोग कह लीजिए, ठीक है। तो आपका आंसर नंबर फोर्थ यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। इंस्ट्रक्शन के बाद जो आपका निर्देश दिया जाता है वो होती है आपकी समग्र भौतिक प्रक्रिया, यानी कि टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स होती है, ठीक है। इसलिए मैंने कहा था कि भाई कोई एग्जाम्पल को अन्यथा मत लेना, क्योंकि जब तक आपकी क्लास चलेगी ऐसे खतरनाक एग्जाम्पल आपको मिलेंगे, देखते जाना आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने कि विद्यार्थी पिछली इकाई से शब्द लेकर पांच प्रश्नों के उत्तर समूह में देने का काम कर रहे हैं, ठीक है। वे अपने सवालों को दूसरे समूह के साथ अदला बदली करते हैं, ठीक है, और सवालों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं। यहां पर क्या काम हो रहा है, यहां पर भाई काम हो रहा है अदला बदली का काम हो रहा है, ठीक है। क्या काम हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर आपके अदला बदली का ये लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं। हम लोग भी स्कूल के अंदर करते थे ये वाला काम कि भाई ये वाला काम मैं प्रोजेक्ट बना रहा हूं, ये वाला तुम बना लो, और फिर आपस में एक्सचेंज करेंगे, या तू हमसे क्वेश्चन पूछियो, हम तेरे से यहाँ पर क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। इस प्रकार की अदला बदली देखने को मिलती थी, ठीक है।
तो यहाँ पर ये किसका एग्जाम्पल आपको बताना है, क्या यहाँ पर ये सहपाठी आकलन हो रहा है? बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ पर जो आपका असेसमेंट हो रहा है इसको बोला जाता है आपका पीयर असेसमेंट, यानी कि आपका सहपाठी आकलन, यानी हम लोग आपस में एक दूसरे का आकलन करते हैं। पता है जैसे हमारे स्कूल के अंदर पता आकलन कैसे होता था, सहपाठी आकलन हमारी मैडम खड़ी कर देती थी किसी भी बच्चे को, ठीक है, और खासकर जो आपका थोड़ा शैतान सा बच्चा होता था कि लाइन से सभी से कल का जो होमवर्क दिया था इनसे सुन। अब जो हमारी क्लास के अंदर जो भी बच्चा रहता था वो सबसे सुनता था। तो जैसे मान लीजिए वो मेरा दोस्त था तो मेरे से क्या काम करता था, आसान सवाल पूछता था, ठीक है, क्योंकि उसे पता थी उसमें लगेंगे फिर दो चार आसान सवाल पूछता था। और मान लीजिए अगर कुछ बता भी नहीं पाए थे तो उसको ये कहता था कि हाँ मैडम इन्होंने बिल्कुल ठीक सुनाया। और जो हमारे क्लासरूम के अंदर दुश्मन थे दो चार, ठीक है, उनसे मुश्किल सवाल पूछते थे। तो यहाँ पर टीचर ने बच्चों से क्या काम कराती थी, सहपाठी आकलन यानी पीयर असेसमेंट कराती थी, ताकि बच्चे आपस में एक दूसरे का असेसमेंट कर ले, फिर उस बच्चों को बैठा के दूसरों से कराती थी, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर बच जाते थे और क्लास में मतलब हमारी चलती थी यहाँ पर। तो आपका पीयर असेसमेंट हो जाएगा, सेल्फ असेसमेंट नहीं कह सकते, फीडबैक यहाँ नहीं हो रहा, पढ़ने का आकलन यहाँ पर किसी प्रकार का नहीं हो रहा है। आंसर आपका फर्स्ट यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर। I hope आपने भी अपने दोस्तों के किसी के दो चार पिटवाया होगा अपने टीचर के थ्रू, ऐसी हरकत आपने जरूर की होगी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम लोग आ गए, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके ऊपर यहाँ पर हम लोग नजर डाल लेते हैं, ठीक है। वीडियो को शेयर कर दिया करो, अपने दोस्त यार को बता दो कि भाई सचिन सर ने क्लास स्टार्ट कर रखी है, रोज आ जाया करे लाइव डेली, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, मुझे यह काम बहुत ही पसंद है। जब अध्यापिका मुझे एक कार्ड देती है जिस पर कोई शब्द या वाक्य लिखा होता है तो मैं उससे संबंधित अभिनय करती हूं और समूची कक्षा उस शब्द वाक्य के बारे में अनुमान लगाती है, गैस करती है, ठीक है। देखिए शिक्षार्थियों की जो आपकी प्राथमिकताएं हैं उनके साथ शिक्षार्थी की टिप्पणी को पहचान करिए। अब देखो यार एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बताने वाला हूं। जैसे इस क्वेश्चन की बात करूं तो यहां पर कोई भी कार्ड दे दिया, ठीक है, ये रहा कोई भी कार्ड, तो मैंने यहां पर कोई भी आ, कुछ भी एक्स वाई जेड यहाँ पर नंबर लिख दिया या कोई ड्राइंग बना दी, इस तरीके से मैंने घर बना दिया, ठीक है। ड्राइंग की बुराई मत करना कोई भी, ठीक है। तो मैंने घर बना दिया और घर के प्रति अब बच्चों को यहाँ पर क्या काम करना है, अब अभिनय करना है कि आपका जो घर है वो किस प्रकार सा होता है, घर में अंदर क्या काम करते हैं, तो इस प्रकार से बच्चा अभिनय करता है। अब एक चीज आपके सामने यहाँ पर शेयर करता हूँ, एक आपकी गवर्नमेंट है, जैसे जब आप लोग बन जाते हो, टीचर बन जाते हो, तो आपकी ट्रेनिंग होती है। तो मैं एक ट्रेनिंग यहाँ पर टीचर्स की करा रहा था, तो उस ट्रेनिंग का नाम था आपका टीएलएम के नाम से थी, टीचिंग लर्निंग मटेरियल, ठीक है, जो आपके लर्निंग के लिए आपको इफेक्ट करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं। तो गवर्नमेंट की तरफ से जो भी टीएलएम के रूप में साधन मिलते हैं, जैसे मान लीजिए कार्ड मिल गए, ठीक है, या मान लीजिए कुछ टूल्स आपको ऐसे मिल गए, जैसे पेन मिल गए या कुछ आपकी बुकलेट आपको ऐसे मिल गई, तो उनका यूज किया जाता है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना जितना आप वीडियो देख रहे हो, आपको कोई चीज रटनी नहीं है, ठीक है। अब हम मान लीजिए छोटा बच्चा है, तो छोटे बच्चों को हमें खेल खेल में सिखाना है, ठीक है, जहां पर बच्चा लर्निंग बाय डूइंग के माध्यम से सीखे। और सबसे मेन बात है, अगर प्राइमरी क्लास का बच्चा है तो एक्टिविटी के माध्यम से सीखता है।
अब देखो इस क्वेश्चन के माध्यम से मैं वो आपको एक्टिविटी बता रहा हूँ कैसे कराती है। तो हमने क्या काम करा, ऐसे बहुत सारे कार्ड थे, ठीक है, गवर्नमेंट की तरफ से मिलते थे, तो ऐसे बहुत सारे कार्ड बने होते थे। मान लीजिए किसी पर अल्फाबेट लिखा हुआ है, ए लिखा हुआ है, किसी पर आपके हिंदी में का लिखा हुआ है, ठीक है, या कुछ में काउंटिंग आपकी लिखी हुई है। तो सभी बच्चों को एक गेम खिलाया, ऐसे आपकी रेलगाड़ी की तरह गे-, गेम सभी बच्चों को खिलाया। तो सभी बच्चे लाइन में लग गए कि यार एक गेम होने वाला है, बढ़िया गेम होने वाला है। तो सभी बच्चों ने अपनी गाड़ी चलाई, छुक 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 छुक, रेल चली, रेल चली, कैसे चली। तो उसी टाइम पर जो टीचर थे, ठीक है, उनको बोलना पड़ता था कि, अ, जो रेल है वो कहाँ पर रुकी, या जो रेल है वो रेल रुकी आपकी मां पर रुकी। तो जो मां का स्टिकर जो आपका या कार्ड पड़ा होता था, सारे बच्चे उसके ऊपर आकर टूटते थे। अब देखिए बच्चों को यहाँ पर आपकी बेसिक चीजें सिखाई जा रही है, यहाँ पर बच्चों को अभिनय भी करना सिखाया जा रहा है, और सबसे मेन बात है बच्चे यहाँ पर एक्टिविटी के माध्यम से सीख रहा है। तो सबसे बढ़िया मेथड ये होता है जो आज की मतलब जितनी भी एजुकेशन के अंदर जो चीजें चल रही है, इसके माध्यम से हमको चीजें सिखानी है। तो यहाँ पर यही चीज बच्चों ने करी। और यहाँ पर अगर वो कोई अभिनय कर रही है, जैसे मैं आपके सामने एक अभिनय करके दिखाता हूँ, इस अभिनय के अंदर मैं आपको बोलूंगा नहीं, ये, ये जो वाला गेम है, आपको सिर्फ मैं अपना कुछ साइन करके दिखाऊंगा और आपको बताना है कि मैं किसके बारे में यहां पर बात कर रहा हूं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना और कमेंट बॉक्स में आंसर देना, ठीक है। अब बताओ कमेंट बॉक्स में कि मैं यहां पर किन के बारे में यहां पर बात कर रहा हूं। तो मैंने यार क्या काम करा, मैंने अभिनय करा ना, मान लीजिए कार्ड के अंदर किसी का नाम लिखा है तो मैंने उनके प्रति अभिनय करा। तो आप लोग यहां पर क्या कर रहे हो, आप लोग यहां पर अनुमान लगाओगे। अब लोग, अब देखता हूं कितने लोग अनुमान लगाओगे। तो क्या एक्टिविटी सही है या नहीं सही है। अब यहां पर ऑप्शन देखते हैं। जब मैं गतिक बोधक तरीके से संलग्न करती हूँ यानी इंगेज रहती हूँ तो मुझे भाषा अच्छी तरीके से याद रहती है। देखिए जब आप किसी भी एक्टिविटी के अंदर इंगेज रहोगे, जैसे रेलगाड़ी वाला मैंने आपको किस्सा बताया, तो यहाँ पर बच्चे इंगेज है, उनको बताया किसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है, तो बच्चा बहुत बढ़िया तरीके से सीखेगा। जैसे मैंने अभी आपको एक मेथड से बताया, ठीक है, तो आप लोगों ने देखा यार ये तो बढ़िया गेम है, बढ़िया बता रहे हैं, ठीक है, क्यूरियोसिटी जग रही है कि सर कुछ और भी पूछो, ठीक है। I hope आप लोगों ने बता दिया होगा। अब गधो क्रिकेट बात कर रहा हूं, मैंने कहा दो शब्द है, पहला मैं खुद यानी सचिन और दूसरा मैंने क्रिकेट बताया, तो सचिन तेंदुलकर के बारे में मैं बात कर रहा हूं। फेल हो गए तुम लोग सारे के सारे, ठीक है। तो यहां पर जब मैं अपने मोटर स्किल्स का यूज कर रहा हूं, मैंने बताया दूसरा तरीका क्रिकेट का, तो मजा आया ना इस चीज को करने में, ठीक है, आपने इंटरेस्ट लिया ना इस चीज में, ठीक है, तो आपका पहला बिल्कुल ठीक है। जब मैं देखती हूं तो मुझे भाषा अच्छी तरीके से याद रहती है, देखने से आपको भाषा याद ही नहीं होने की। अगला है जब मैं सुनती हूं तो मुझे भाषा अच्छी तरीके से याद रहती है। देखिए आ, सुनकर भाषा आ सकती है, जैसे डायरेक्ट मेथड होता है, प्रत्यक्ष विधि होती है, उनसे सुनकर भाषा को हम लोग सीख सकते हैं, ठीक है। बट सबसे अप्रोप्रिएट है अगर हम किसी ऐसी एक्टिविटी के अंदर इंगेज हो जाएंगे, उससे बहुत बढ़िया तरीके से भाषा सीखेंगे, ठीक है। डफर सारे के सारे क्रिकेट लिख रहे हो, मेरा नाम ही नहीं लिखा, इतने महान खिलाड़ी है क्रिकेट के सचिन तेंदुलकर, ठीक है। और कल यार फाइनल मैच भी है, देखता हूँ आपकी ईवीएस की क्लास लूँ, कल यार इंडिया ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच देखूं।
जब मैं कार्ड से वाक्य को याद करती हूँ तो मुझे भाषा अच्छे तरीके से याद रहती है। कार्ड से याद नहीं करना यार, एक्टिविटी के माध्यम से बच्चों को सिखाना है। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर इसके अंदर आपका फर्स्ट सही हो गया। तो मैंने जो गवर्नमेंट टीचर्स होते हैं उनके लिए आपकी ये ऐसी ट्रेनिंग आई थी मतलब ऊपर से, तो मैंने वहां पर वो कंडक्ट कराई थी, ठीक है। तो आप लोगों को भी इसी माध्यम से चीजें पढ़नी है, सीखनी है और पेपर में आंसर भी इनके देने हैं। देख लेना पेडागोजी के अंदर कितना बढ़िया आप लोग आंसर दोगे आगे के एग्जाम के लिए भी, ठीक है। और बाकी ये बात साबित होगी, सारे डफरो क्रिकेट क्रिकेट बता रहे, मेरा नाम बताया नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। करते हैं। अभिकथन यहां पर दिया हुआ है, असर्शन आपको दिया हुआ है, विद्यालय में प्रवेश करने वाले सभी बच्चे अपनी आयु के अनुसार भाषा के सक्षम प्रयोगकर्ता होते हैं। देखिए पहले क्या कंसेप्ट रहता था कि जो बच्चा होता है वो बच्चा स्कूल के अंदर होता है तो कोरे कागज के समान होता है। कैसा होता है? बच्चा जो होता है वो कोरे कागज के समान होता है, या कह लीजिए बच्चा जो होता है वो खाली बर्तन के समान होता है। ये खाली बर्तन है, कोरा कागज है। जब स्कूल के अंदर बच्चा जाएगा, जो टीचर है वो टीचर इसके अंदर खाली बर्तन के अंदर क्या डालेगा, अपना ज्ञान डालेगा। यार मैंने तो बम्ब सा बना दिया, ठीक है, ये बर्तन है भाई, मेरी ड्राइंग ऐसी है शुरू से, ध्यान मत देना। तो जब टीचर अपना ज्ञान इसके अंदर डालेगा खाली बर्तन के अंदर, तो ये आपका खाली बर्तन भर जाएगा, या जो आपका ब्लैंक पेपर है, कोरा कागज है, ये भर जाएगा। तो पहले बच्चों को ब्लैंक पेपर यानी कि आपका खाली बर्तन के समान माना जाता था उसको, ठीक है। बट ये कंसेप्ट आज की डेट के अंदर बिल्कुल गलत है। आपको ये ध्यान रखनी है कि जो छोटा बच्चा जब स्कूल में आता है तो स्कूल में कुछ भी लेकर ना आए तो अपनी मातृभाषा लेकर जरूर आता है, क्योंकि स्कूल में आने से पहले वो अपनी मातृभाषा सीख जाता है। जैसे मान लीजिए हमारी मातृभाषा हिंदी है, तो स्कूल में जाने से पहले हम लोग इसको सीख गए थे, तो खाली बर्तन का हो गया, पहले से मातृभाषा यहाँ पर भरी हुई है, ठीक है। उसके साथ में छोटे मोटे एक्सपीरियंस भी रहते हैं हमारे, ठीक है, चाहे बड़े एक्सपीरियंस ना हो लेकिन छोटे मोटे अनुभव भी होते हैं। दुनिया के प्रति कुछ हमारी अप्रोच, दृष्टिकोण भी रहती है, ठीक है। जैसे हम लोग बचपन के अंदर यूज करते थे, भाई दारा सिंह ने एक हाथ से प्लेन रोक लिया था, अब सबको पता है एक हाथ से प्लेन नहीं रोकने का, लेकिन हमें पता है भाई शक्तिमान ने एक बार पृथ्वी को ऐसे घुमा दिया था, ऐसे नहीं घुमा सकता, लेकिन हमें पता है। तो थोड़ी बहुत जो भी अप्रोच है वो हमारी इस मटके के अंदर भरी हुई थी ना, ठीक है। तो खाली बर्तन के समान या ब्लैंक पेपर के समान तो बच्चा नहीं है। तो बच्चा स्कूल में जब आता है तो अपने साथ अपनी पूंजी, और पूंजी क्या है, उसकी भाषा होगी, अनुभव होती है, उससे लैस होकर आता है। तो इसने कहा है कि अगर स्कूल में बच्चा प्रवेश लेता है तो सभी बच्चे अपनी आयु के अनुसार भाषा के सक्षम प्रयोगकर्ता होते हैं, यानी अभिकथन अर्जर्सन उसने बिल्कुल ठीक कहा, ठीक है, पहली बात। अब इसमें यहां पर उसने तर्क दिया है, रीजन दिया है यहां पर कि भाषिक और सांस्कृतिक जो विविधता होती है, जो हमारे देश की पहचान भी है और जो महत्वपूर्ण संसाधन के रूप में भी आपको इसको इस्तेमाल करना है, उसके कारण वे अपनी योग्यताओं का प्रदर्शन नहीं कर पाते। गलत बात है, अपनी योग्यताओं का प्रदर्शन कर पाते हैं, क्योंकि भाषा और संस्कृति दोनों ही एक दूसरे से जुड़ी रहती है, ठीक है। और हमेशा हमें बच्चों की भाषा को प्राथमिकता देनी है, उसकी संस्कृति को प्राथमिकता देनी है। ये वाला काम नहीं करना कि भाई जैसे मान लीजिए मैं हूं, तो मान लीजिए भाई मैं फॉर एग्जाम्पल मेरा रिलीजन हिंदू धर्म से है, तो मैं ये नहीं करूंगा कि सिर्फ हिंदू बच्चों को करूंगा, भाई मेरे लिए तो सभी इक्वल है, चाहे वो किसी रिलीजन का हो, किसी कम्युनिटी का हो, अमीर हो गरीब हो, मेरे लिए तो सब समान है, ठीक है। तो ये जो भाषिक और सांस्कृतिक के अलावा जितनी भी प्रकार की विविधता होती है उसको आपको महत्वपूर्ण मानना है। और जो बात मैं कहता हूँ बच्चों को अपना बच्चा मानना है, चाहे स्कूल के बच्चे हो चाहे आप लोग बच्चे हो, तो सभी अपने बच्चे हो, ठीक है। हालांकि मेरे से उम्र में भी बड़े होंगे लेकिन फिर भी मेरे बच्चे हो, इसी अप्रोच के साथ आपको पढ़ाना है। तो अजर्सन ठीक है, बट यहाँ पर तर्क गलत है, तो एक ठीक है परंतु आर यहाँ पर गलत है, तो फिफ्थ का आपका आंसर हो जाएगा फोर्थ यहाँ पर सही हो जाएगा, और आप लोग भी इसके साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक बात है यहाँ पर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आ गया सामने स्क्रीन पर, ठीक। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है कि क्लास फिफ्थ का मंजीत अपने अध्यापक से अलग शैली में बात करता है, ठीक है, अपने मित्रों से कुछ अलग तरीके से और एक दो वर्षीय बच्चों से कुछ अलग तरीके से बात करता है, बिल्कुल ठीक बात है। टीचर से कैसे बात करेंगे, नमस्ते सर, ठीक है, और भाई ठीक हो, हाँ जी सर ठीक है, काम करा, हाँ जी ठीक करा, और अपने दोस्त यार से करेंगे, अरे काम करके लाया तो भाई, अबे फिर दो चार वही अपने शब्द बोलने लायक नहीं है वो यूज कर जाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब हाँ, दोस्त यार के साथ अलग करते हैं, और छोटा बच्चा रहेगा तो छोटे बच्चों के साथ तुतला कर बात करते हैं, ठीक है, प्यार से बात करते हैं। तो यहाँ पर कहा हुआ है जो मंजीत इस तरीके की भाषा का यूज करता है, इसका तात्पर्य यह हुआ कि जो मंजीत है वो जानता है कि जो सामाजिक स्थितियां होती है उसमें भाषा का प्रयोग किस तरीके से करना होता है, तो भाषा के इस गुण को किस रूप में जाना जाता है। मान लीजिए अगर उसका टीचर है तो टीचर के पास जाके थोड़ी कहेगा और भाई लोंडे क्या हाल है तेरे, ऐसा थोड़ी कहेगा ना, तो टीचर वही उसको मुर्गा बना के तोड़ देगा। उसके पेरेंट्स से कहेगा यार बताओ मुझे ये कह रहा था और भाई लोंडे तेरे क्या हाल है, ठीक है। तो ये बात अपने दोस्त यारों में कहेगा ना, टीचर को थोड़ी कह सकता है ऐसे। मान लीजिए कोई मैडम और मैडम को कहे कि और मैडम क्या हाल है तेरे, बस वही हाल खत्म है सारे के सारे, ठीक है। तो इस तरीके से नहीं कर सकता। तो ये क्या है, क्या ये आपकी काव्यगत भाषा है? क्या बात है, आपकी काव्यगत भाषा यानी जो आपकी काव्य की भाषा होती है, तो बेसिकली जो आपकी काव्य की भाषा होती है, काव्य की साहित्यिक भाषा के नाम से इसको जाना जाता है। इसमें बेसिकली आपके जो व्याकरण होता है तो व्याकरण पर इतना फोकस नहीं किया जाता जितना जो आपके शब्दपूर्ण, ठीक, सॉरी अर्थपूर्ण जो आपके शब्द होते हैं, कौन से, जो आपके अर्थपूर्ण जो शब्द होते हैं उन पर ज्यादा फोकस किया जाता है, ठीक है। जैसे हम लोग अपने दोस्त यार से मिलते हैं और भाई क्या चल रहा है, बस भाई कट रही है, अब क्या कट रही है भाई, ठीक है। तो यहां पर बेसिकली अर्थपूर्ण शब्द निकल कर आ रहा है कि कट रही है, क्या कट रही है, कुछ अर्थ निकल कर आया है कटने का, जिंदगी कट रही है, तू कट रही है, कुछ और कट रहा है, ठीक है। तो ये तो आपका होने सरा। प्रकृतिवादी, देखिए जो भाषा होती है खासकर जो हमारी मदर टंग होती है, ठीक है, जैसे हमारी मदर टंग हिंदी है जो हमने अपने अपने आप ही सीख गए, क्योंकि मदर टंग एक आपका एक नेचुरल प्रोसेस होता है, प्रकृति में अपने आप ही बच्चा इसको सीख लेता है, ठीक है, जिसके बारे में आपके नोम चोमस्की भी बात करते हैं यहाँ पर कि बच्चा अपने आप ही सीख लेता है, माइंड के अंदर एक डिवाइस होता है एलईडी लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, उसके हेल्प से सीख जाता है, ठीक है। वो सब हम बात करेंगे क्लास जब शुरू होगी। तो प्रगतिवादी है, लेकिन अगर मान लीजिए उसको कोई दूसरी भाषा सीखनी है, लैंग्वेज लर्निंग की बात हो रही है, अधिगम की बात हो रही है, तो उसको दिक्कत आएगी, तो इसको अभी हम होल्ड पर डाल देते हैं। अर्थगत, भाई इसका अर्थ क्या निकलेगा, और भाई क्या हाल है कि बस कट रही है, बताओ इसका क्या हल निकलेगा, ठीक है। और भाई लोंडे तेरे क्या हाल है, अब बताओ यार लोंडे कहाँ लिखा होता है, बच्चा लिखा होता है, लड़का लिखा होता है, सल लिखा होता है, इनके क्या अर्थ है, ठीक है। तो यहाँ पर उपयोगितावादी है, तो यहाँ पर भाषा के किस गुण की बात हो रही है, यहाँ पर भाषा के गुण की बात हो रही है, भाषा के उपयोग की बात हो रही है।
देखिए एक बात बताइए, अगर भाषा नहीं होती तो क्या मैं आप लोगों को यहाँ पर पढ़ा पा रहा होता? नहीं पढ़ा पा रहा होता। अगर भाषा नहीं होती तो आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे पा रहे होते? नहीं दे पा रहे होते। हम किसी से कम्युनिकेट ही नहीं कर पा रहे, ठीक है। मान लीजिए कोई टीचर है तो टीचर पे बिना भाषा के साथ जाकर हाथ रख दिया कंधे पे तो गए जेल के अंदर, बढ़िया ठुकाई होगी यहाँ पर। तो भाषा के माध्यम से क्या काम करते हैं हम? अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं दूसरे के सामने। तो भाषा एक साधन होता है अपने विचारों को आदान प्रदान करने का। तो भाषा की उपयोगिता की बात हो रही है, जहां पर ये जो मंजीत नाम का लड़का है अलग अलग जगह भाषा को यूज करता है। तो आंसर आपका फोर्थ सबसे अप्रोप्रिएट यहां पर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, अच्छा आप लोग क्या क्या कहते हो जब अपने दोस्त यारों से मिलते हो, या जो आप लोग जैसा अलग अलग जगह से आप लोग हो, ठीक है, तो आप लोग क्या क्या कहते हो दोस्त यार से मिलते हो, ठीक है। लेकिन कुछ भी वल्गर मत लिखना, जो भी तरीके से लिखते हो वही लिखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आ गया, ठीक है। जैसे लड़कियां कभी बहुत दिनों के बाद मिलती है तो गले मिलती है, अरे मेरी बहन मतलब बहुत दिनों के बाद मिली है। लड़के मिलते हैं और भाई क्या हाल है तेरे, ठीक है। तो आप लोग बताइए आपकी तरफ क्या चीजें चलती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। एक मां ने इस बात की ओर ध्यान दिया कि उसकी बच्ची कभी-कभी ऐसे शब्द बोल जाती है जो ना तो उसने कभी किसी वयस्क यानी अडल्ट से सुने हैं और ना ही अपने भाई बहनों से सुने हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि घर के अंदर आपके कुछ बच्चे भी ऐसे होते हैं, कोई ऐसा शब्द बोल जाते हैं, मान लीजिए गलत भी वो शब्द है, तो आपको लगता है यार ये तो हमारे घर में कोई भी नहीं बोलता, तो तभी हम लोग बच्चों को डांटते हैं, नहीं तूने कहाँ से सीखा, ठीक है, बता किसने तुझे बोलना सिखाया, ठीक है, तेरी चाची ने सिखाया, ताई ने सिखाया, तेरे ताऊ ने सिखाया, किसने सिखाया बता, ठीक है। बट बच्चा ऐसे सब बहुत सारी चीजें होती है जिनको सीख जाता है। तो इस बात को लेकर वह भ्रमित है। कौन? उसकी मम्मी, क्योंकि उसका मानना है कि बच्चे अपने परिवार और आसपास के परिवेश में लोगों का अनुकरण, अनुकरण का मतलब क्या होता है? कॉपी करना, इमिटेशन, अनुकरण करके भाषा सीखते हैं। बिल्कुल ठीक बात है, जो हम हमारी मातृभाषा थी उसको हमने अनुकरण के माध्यम से सीखा। जैसी भाषा हमारे घर के अंदर बोली जाती है वैसे ही हम अनुकरण करते हैं। हमारे घर के अंदर बोलते हैं कि हमारा बच्चा हमारा बच्चा बहुत अच्छा है तो हम भी ऐसी भाषा बोलेंगे, हमारा बचुआ बहुत अच्छा है तो हम वही वाले भाषा बोलेंगे, कि हमारा लोंडा तो बहुत बेकार है तो हम ऐसी भाषा बोलेंगे, ठीक है। जैसी भाषा घर के अंदर बोली जाती है बच्चा उसी को यहाँ पर कॉपी करता है, ठीक है। तभी तो जो आपकी मातृभाषा होती है वो आपका एक नेचुरल प्रोसेस यानी कि आपकी प्राकृतिक प्रक्रिया होती है, बच्चा अपने आप ही सीख लेता है। तो उसका यह मत किससे आपका मेल खाता है वो आपको बताना है कि यहां पर जो एक बच्ची है उसने कुछ शब्द ऐसे सीख लिए, तो आपको बताओ किससे आपका मेल खाता है। क्या पहला बहुभाषावाद यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म की बात हो रही है। बहुभाषावाद का मतलब होता है जब आपकी क्लासरूम या आपका घर या आपके देश के अंदर अलग अलग भाषा वाले बच्चे रहते हैं, कोई हिंदी बोलता है, कोई तमिल बोलता है, कोई कन्नड़ बोलता है, कोई मलयालम बोलता है, अलग अलग भाषा वाले बच्चे होते हैं। बट यहां पर तो ऐसा कुछ भी नहीं है, घर के अंदर सारे के सारे मेंबर एक जैसी है, तो बच्चे ने कुछ नया शब्द है कहां से सीख लिया, ठीक है। क्या ये आपकी प्रकृतिवाद है? प्रकृतिवाद के अंदर भी आपका नहीं है, मैं साथ के साथ चलता हूं, ठीक है। क्या आपकी व्यवहारवाद है? बिल्कुल ठीक बात है, व्यवहारवाद है। व्यवहार को देखकर बच्चे यहाँ पर कॉपी कर लेता है और उसको सीख लेता है। अब आप लोग जितने वीडियो देख रहे हैं तो आप में से बहुत सारी जो महिलाएं होती है उनके घर के अंदर उनके बच्चे भी मेरी वीडियो देखते हैं, ये हर बार सीटेट के अंदर होता है, और वो इतनी चीजें सीख जाते हैं, उनको मजा भी आता है। क्यों? बच्चों की बात की हक की बात यहाँ पर कही जाती है, तो बच्चा कई सारी चीजों को यहाँ पर सीख लेता है। और जैसे मैं भाषा यहाँ पर बोलता हूँ मेरी कॉपी कर लेते हैं वो लोग भी, ठीक है, अपने घर के अंदर भी बोलते हैं।
तो आपके घर में तो वो भाषा नहीं बोली जा रही जो आप लोग वीडियो देख रहे हो, बट यहाँ मान लीजिए उसने यहाँ से कुछ व्यवहार के माध्यम से सीख लिया, जैसे मान लीजिए मैं चल रहा हूँ या बोलने का मेरा तरीका है, तो व्यवहारवाद के माध्यम से, ठीक है, जिसमें बच्चा अपने यहाँ पर ज्ञान का निर्माण खुद ही कर रहा है, ठीक है, तो इस आंसर आपका थर्ड यहाँ पर सही हो जाएगा। तो बच्चों को डांटा मत करो, कहीं ना कहीं से बच्चा अपना कुछ ना कुछ चीजें सीखता रहता है, क्योंकि बच्चा शुरुआत में जो रहता है आपका जिज्ञासु प्रवृत्ति का रहता है, क्यूरियोसिटी रहती है, खासकर जो आपकी अर्ली चाइल्डहुड होती है उसमें तो बच्चा जिज्ञासु प्रवृत्ति का बहुत मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, एक का कह रहे हैं नेट स्लो चल रहा है, ठीक है, ठीक है भाई, मुकेश अंबानी जी से बात करके आपका नेट चालू करवाता हूँ, ठीक है, बात करवा दे भाई इनकी, इनका नेट चालू हो जाए। अगला देखिए, कौशलों यानी स्किल्स के उस समूह को क्या कहेंगे जो बच्चे औपचारिक, क्या है, जो बच्चे औपचारिक पठन निर्देश शुरू करने से पहले विकसित कर लेते हैं और जो बाद के एकेडमिक जो आपकी स्किल्स होती है उसके लिए बुनियाद प्रदान करता है। अब देखिए ऑप्शन के ऊपर बाद में जाऊंगा, पहले मैं आपको एक चीज समझाता हूं। जब हम लोग छोटे बच्चे थे, ठीक है, या आपके घर के अंदर जो भी छोटा बच्चा है, तो आपने देखा होगा कि जब बच्चा स्कूल के अंदर जाता है, औपचारिक शिक्षा का क्या मतलब है कि जब बच्चा यहां पर स्कूल में जाता है, लेकिन स्कूल से आपका पहले की बात हो रही है, क्या बात हो रही है, जो बच्चे औपचारिक पठन निर्देश शुरू करने से पहले विकसित कर लेते हैं, यानी स्कूल जाने से पहले जो बच्चे यहां पर अपनी स्किल्स को विकसित कर लेते हैं। कैसे? अब छोटा बच्चा है, स्कूल में जाने से पहले वो चीजों को कैसे करता है, मान लीजिए उसको कोई चीज चाहिए कि मम्मा मुझे पानी दे दो, या फिर छोटा बच्चा रहता है तो हम उसको कैसे बुलाते हैं, बोलते भी नहीं, हम कहते हैं कि आजा बेटा, मतलब इस तरीके से गोदी में करते हैं। तो जैसे हमने दोनों हाथ करे तो छोटा बच्चा तुरंत आता है गोद की तरफ, ठीक है, और हमारे पास यहां पर आ जाता है। या कुछ भी आप लोग और करते हो, I hope आपको पता होगा घर के अंदर क्या काम करते हैं, घर के अंदर कोई चीज लेकर आते हैं तो हम उसको चीज दिखाते हैं, पता है चीज दिखाते बच्चा हमारी तरफ को आएगा। तो ये आपने बच्चे के अंदर पहली ये वाली स्किल्स अपने आप आ जाती है ना, इनको बच्चा सीख लेता है ना अपनी फैमिली के थ्रू। तो औपचारिक पठन निर्देश शुरू करने से पहले विकसित बच्चे कर लेते हैं, कर लेते हैं नहीं कर लेते, या आप लोगों ने सारी चीजें जाके औपचारिक शिक्षा के माध्यम से सीखी है, स्कूल में ही सीखी है, स्कूल से पहले भी बहुत सारी चीजें सीखी है ना, ठीक है। और जो बाद के एकेडमिक स्किल्स के लिए उन्हें बुनियाद प्रदान करता है, तो बाद में भी उनको बुनियाद प्रदान करता है ना। मैं भी यहाँ पर कुछ आपको एग्जाम्पल देता हूँ, इसी प्रकार के एग्जाम्पल देता हूँ, तो मुझे यहाँ पर हेल्प करता है मेरी क्लासरूम में, ठीक है। तो क्या है आपका उद्गामी साक्षरता है, उद्गामी समाधान है, उद्गामी पाठ्यचर्या है, उद्गामी गुणधर्म है। ये क्वेश्चन आपका संस्कृत वाले में भी आया था, ठीक है। मैंने कहा जो आपकी लैंग्वेज है वो सभी के अंदर आपको देखने को मिलती है। इसके अंदर इंग्लिश वाले अगर बच्चे तो वहां पर लिख लेना आपका इमरजेंट लिख लेना, ठीक है। क्या लिख लेना आपका इमरजेंट, इसको लिख लेना। तो यहां पर जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इमरजेंट लिटरेसी हो जाएगा, यानी इमरजेंट आपका साक्षरता हो जाएगा। आंसर नंबर फर्स्ट आ जाएगा कि यहां पर बच्चा अपनी औपचारिक शिक्षा से पहले, स्कूल जाने से पहले कुछ ना कुछ कंसेप्ट, कोई ना कोई स्किल्स ऐसे सीख लेता है, ठीक है। तो ये आपके बाद के भी उसमें हेल्प करते हैं, तो आंसर नंबर फर्स्ट यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी इनके समाधान, पाठ्यचर्या, गुणधर्म क्लास के अंदर मैं आपको सब डिटेल में बताऊंगा। I hope आपको एमरजेंट लिटरेसी यानी कि आपकी उद्गामी साक्षरता का यहां पर पता लग गया होगा, ठीक है। चलो बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन।
एक ने क्या भेजा है भाई यहाँ पर, गुड इवनिंग सर, मेरा पेड क्लास परचेज किया है, मेरा अपडेट कर दो। पेड क्लास को अपडेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ती भाई, ठीक है। आ, आप लोगों की ऑलरेडी जिन बच्चों ने जैसे पिछले सी टेट के बाद मतलब एडमिशन लिया था, तो मैंने कहा था भाई उनसे कोई पैसा नहीं लूंगा, क्योंकि मैं दो दो बार इस तरीके से नहीं करता, तो आपकी अपने आप ही अपडेट हो गई है, ठीक है। तो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी कुछ भी, ठीक है। और आपको पता भी होगा कि मतलब अभी जो हमारे यहाँ पर बैच में एडमिशन हुए उसके अंदर यार अपने आप में रिकॉर्ड बन गया, ठीक है। यानी दस हज़ार के करीब मतलब लाइव संख्या आए बच्चों की एप्लीकेशन के अंदर, मतलब एप्लीकेशन के अंदर इतने बच्चे नहीं आते हैं, इतना तो यूट्यूब पर भी आपको किसी के लाइव देखने को नहीं मिलेंगे। <laughs> तो मेरी फ्राइडे को क्लास थी, उसके अंदर रिकॉर्ड बन गया, ठीक है। एक वीडियो में उसके अपलोड भी कर दूंगा। तो इतने मतलब संख्या मतलब पेड बैच में आती है, चाहे कोई भी टीचिंग का जैसा एग्जाम रहता है, इस वाले में खासकर आपके दो तीन एग्जाम में रिकॉर्ड बने। अब इस क्वेश्चन के बारे में मत, अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया। एक दादी या नानी अपने घर में छोटे बच्चों को पुस्तकों से यानी किताबों से कहानियां पढ़कर सुनाना पसंद करती है, और हम भी पसंद करते थे कि हमारी दादी नानी दादा नाना कहानी हमको सुनाए। तो इस तरीके से वह उन्हें जो किताबें होती है वह नए विचारों से परिचित करवाती थी और बच्चे भी इस प्रक्रिया में सक्रिय रूप से इंगेज रहते थे। बिल्कुल ठीक बात है, हमारा भी मन करता था कि भैया कौन सी कहानी आज सुनाई जाएगी या इस कहानी के अंदर क्या हुआ, ठीक है, बड़ा सस्पेंस बना रहता था। तो छोटे बच्चों ने, सभी आप लोग जब छोटे थे तो कहानियां सुनी है ना, या अपने बच्चों को सुनाते होंगे, ठीक है। तो इस तकनीक को किस रूप में जाना जाता है वो आपको यहां पर बताना है। इस टेक्निक को किस रूप में जाना जाएगा? क्या ये सास और पठन की बात हो रही है? जी नहीं, बच्चे भी इंगेज है इसके साथ में, वो भी इंटरेस्ट ले रहे हैं यहाँ पर कहानी सुनने की। मॉडल पठन नहीं है आपका, साझा पठन किसी प्रकार का नहीं हो रहा, क्योंकि बच्चे तो सिर्फ यहाँ पर श्रवण कर रहे हैं, या थोड़ा बहुत उनका डाउट होगा, कुछ जिज्ञासा रहेगी कहानी में, कुछ स्टोरी में मजा आ गया होगा तो उसको पूछ लेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर हो रहा है संभाषिक भाषण हो रहा है, यानी संभाषण यहाँ पर दिया जा रहा है, ठीक है। तो दादी क्या कर रही है, संभाषण का काम, बोलने का काम यहाँ पर कर रही है, ठीक है। और बाकी दूसरे बच्चे जो कहानी सुनने वो एंगेज होकर सुनने, तो आंसर फोर्थ यहाँ पर सही होगा, ठीक है। आज जब मैं बचपन में था तो सबसे ज्यादा कहानी मेरे नाना जी ने सुनाई थी, ठीक है। तो मेरे यार नाना जी भी मतलब एक्सपायर हो गए हैं, नानी जी भी एक्सपायर हो गई है, जो हमारे दादा है उनको तो हमने कभी देखा ही नहीं, और हमारी दादी जी भी एक्सपायर हो गई, ठीक है। तो हमारे पास मतलब कोई नहीं है, दादा दादी <laughs> नाना नानी, ठीक है। तो वरना बचपन में सुनते थे कहानी, खासकर नाना बहुत सुनाते थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सामने भाई आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि पठन सिखाने का वह उपागम जिसमें मूल तत्वों जैसे वर्णों और स्वनिम से शुरू किया जाता है। अब देखो जो स्वनिम होता है ना, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है कि जो भाषा की जो सबसे छोटी यूनिट होती है क्या कहलाती है, स्वनिम कहलाती है, ठीक है। तो इस बात आपने देखा, तो वर्णों और स्वनिम से शुरू किया जाता है और जिसमें बच्चों को यह सिखाया जाता है कि समग्र रूप से पठन सीखने से पहले स्वनिम को शब्दों से मिलाया जाता है। तो इस अप्रोच, इस उपागम को क्या कहा जाता है? ये इस प्रकार की कुछ अप्रोच आपके एग्जाम में जरूर आते हैं, चाहे आपने कोई भी लैंग्वेज यहां पर ली हो, ठीक है। अब देखा, मान लीजिए आपने स्वनिम का यूज करा, जो आपकी भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, ठीक है, ध्वनि की सबसे छोटी इकाई आप लोग इसको कह सकते हो। कुछ भी मान लीजिए आप लोगों ने यहां पर यूज कर लिया, ठीक है, कुछ भी आप लोगों ने यहां पर यूज कर लिया।
तो एक बात आपको देखनी है, पहला संरचनात्मक उपागम जी नहीं और आपका समग्र भाषा उपागम जी नहीं, ठीक है। अब देखिए दो अप्रोच यहाँ पर दी हुई है, एक आपका टॉप डाउन मॉडल, एक आपका बॉटम अप मॉडल, ठीक है। कौन कौन से है ध्यान से सुनना इनको, ये बहुत आपके पूछे जाते हैं। एक आपका top up model, top down model, ठीक है, और एक आपका टॉप अप मॉडल, ठीक है। अब देखिए इन दोनों मॉडल के अंदर क्या होता है, टॉप डाउन मॉडल के अंदर क्या होता है और टॉप अप मॉडल के अंदर क्या होता है। टॉप अप मॉडल के अंदर क्या होता है, यानी हमें अप यानी ऊपर की तरफ जाना पड़ता है। क्या जाना पड़ता है? ऊपर की तरफ जाना पड़ता है, यानी कि हमें छोटे छोटे स्टेप को जोड़ते जोड़ते एक ऊपर जो पूरा स्टेप बन जाता है, यानी पूरी हमारी प्रक्रिया खत्म होती है, उस, उस पर जाना पड़ता है। जैसा छोटा बच्चा होता है, सबसे पहले उसने स्वनिम का यूज करा, ठीक है, यानी स्वनिम का सबसे पहले उसने यहां पर यूज करना शुरू करा। अब स्वनिम के साथ उसने यहां पर फिर शब्द बनाना शुरू कर दिया, इन्हीं से उसने कुछ शब्द बनाना शुरू कर दिया। जैसे यहां पर क्वेश्चन भी कह रहा है कि स्वनिम को शब्दों से मिलाया जाता है, तो मान लीजिए का के साथ हमने ला बना दिया, तो यहां पर उसने शब्द बनाना शुरू कर दिया, ठीक है, और शब्दों से फिर बच्चों ने यहां पर कोई सेंटेंस यानी कि वाक्य बनाना शुरू कर दिया कि भाई कल भारत और ऑस्ट्रेलिया का वर्ल्ड कप मैच है, कल हम लोग उसको देखेंगे और भारत उसके अंदर जीतेगा, ठीक है। तो देखिए हमने क्या काम करा, हमने एक एक स्टेप का करते करते पूरी प्रक्रिया खत्म कर दी। तो हमारे जो अप्रोच कैसे चला, हमारे अप्रोच चला टॉप अप अप्रोच चली, ठीक है। अगर ये टॉप डाउन मॉडल होता तो टॉप डाउन मॉडल फिर आपको ऊपर से नीचे की ओर जाता, यानी पहले आपने कोई वाक्य बना दिया, फिर उसके शब्द के बारे में बता रहे हो, फिर आप स्वनिम के बारे में बता रहे हो, और इसके अंदर आपके बेसिकली एक्सपीरियंस का भी यूज किया जाता है, अनुभव का यूज किया जाता है, ठीक है। तो टॉप अप मॉडल और आपका टॉप डाउन मॉडल दोनों आप लोग समझ गए। तो यहां पर स्वनिम को शब्दों से मिलाया जाता है पढ़न सीखने से पहले। तो क्या हो रहा है आपका टॉप अप मॉडल हो रहा है, तो आंसर आपका थर्ड से हो जाएगा, जिसको अधोमुखी उपागम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। पढ़ते हैं भाई सही विकल्प का। अभिकथन यानी कि अजर्शन आपको दिया हुआ है। ध्वन्यात्मक वर्तनी, देखिए ये जो ध्वन्यात्मक वर्तनी है आपका ध्वन्यात्मक जागरूकता के नाम से इससे पहले सीटेट में क्वेश्चन आया। अब मेरी आदत क्या रहती है, कोई भी एग्जाम रहता है, ठीक है, तो मेरी एक जिज्ञासा रहती है कि यार कौन सी चीज नहीं पूछी गई है, कौन सा कंसेप्ट नया पूछा गया, तो मैं फिर उसके पीछे पड़ जाता हूँ कि यार मतलब इसको ढूंढ के निकालूंगा और फिर इनको बच्चों को कराऊंगा और अपने आप को अपडेट करता हूँ। तो मैंने जो आपकी ध्वन्यात्मक जागरूकता है या फिर आपकी आकृतिक मूलक जागरूकता है, ठीक है, अब ये कौन कौन सी जागरूकता है वो सब आपको बता दूंगा क्लास के अंदर जब हमारी यूट्यूब पर शुरू होगी। तो मैंने एनसीईआरटी के मॉड्यूल पढ़े, तो एनसीईआरटी के मॉड्यूल के अंदर जो आपकी लैंग्वेज है ना, जिसकी लैंग्वेज थोड़ी डिफिकल्ट पूछी जाती है, कुछ वर्ड ऐसे डिफिकल्ट पूछे जाते हैं, तो मैंने अपने आप को इससे पहले अपडेट कर लिया था। तो पिछली बार या इससे पहले भी जिन बच्चों ने क्लास ली थी उनको लैंग्वेज के अंदर दिक्कत नहीं आई, और दिक्कत किनको आई थी, जिन्होंने क्लास सही से अटेंड नहीं करी, जो क्वेश्चन को देखने से भागे थे। तो इनके लिए मैंने एनसीईआरटी के मॉड्यूल पढ़े थे। इसलिए जो बच्चे रहते हैं बहुत इसमें निकम्मापन करते हैं, कुछ नहीं पढ़ते, मैं उनको कह देता हूँ खुद खुद पढ़ोगे या मैं करूंगा, कहते हैं सर आप ही कर लो। <laughs> तो मैंने ये सारे एनसीईआरटी के मॉड्यूल पढ़े हुए मेरे पास है, वहीं से मैंने क्वेश्चन निकाला था और ये क्वेश्चन इस वाले के अंदर आपका रिपीट हो गया, ठीक है। तो ध्वन्यात्मक वर्तनी की बात हो रही है, ध्वन्यात्मक जागरूकता की बात हो रही है, यानी ध्वनि से संबंधित आपकी जागरूकताओं के बारे में बात हो रही है। जैसे आपकी ध्वनि की सबसे छोटी इकाई आपकी स्वनिम गई।
तो ध्वन्यात्मक वर्तनी का प्रयोग से सही वर्तनी लिखना सीखने की योग्यता मंद पड़ जाती है। यार एक बात बताओ, मंद यानी कि धीमी थोड़ी पड़ेगी। अगर हमने ध्वनियों की आपकी नॉलेज है, ठीक है, और ध्वनियों की नॉलेज से हम लोग शब्द बनाना सीख रहे हैं, वाक्य बनाना आगे बना रहे हैं, तो सीखने की हमारी योग्यता तेज होगी या मंद होगी? हमारी योग्यता तेज होगी। इसने कहा मंद हो जाती है, तो यानी आपका अभिकथन जो यहाँ पर है, अजर्शन है, वो आपका गलत हो गया। आगे दिया इसने तर्क, जब बच्चे पारंपरिक वर्तनी के स्थान पर अपनी आविष्कृत यानी इन्वेंटेड जो खुद करते हैं, जैसे मैंने कहा कि कोई तो एक पारंपरिक तरीके से चलती आ रही है, सर नमस्ते, ठीक है, और कुछ बच्चों ने अपने आप इसको निकाल लिया, और गुरुजी राम राम जी <laughs> इस प्रकार से करते हैं, ठीक है। तो इन्वेंटेड वर्तनी यानी अपने आप ही जो वर्तनी उन्होंने यहां पर निकाली है उसका उपयोग करते हैं, तब यह सही वर्तनी लिखने की उनकी योग्यता को मंद नहीं करता है। अब देखिए, ये तो मैंने आपको एग्जांपल दे दिया, और गुरुजी क्या हाल है, ठीक है, <laughs> लेकिन बच्चे अपने पास से भी कुछ नए शब्द निकालते हैं, यानी कुल मिलाकर बच्चे यहाँ पर अपना खुद करके चीजें सीख रहा है, और जब बच्चा खुद करके किसी चीज के अंदर सीख रहा है तो यह उनकी योग्यता को मंद नहीं करता है, बिल्कुल ठीक बात है, उसको बढ़ाता है। तो आपका ए गलत है बट ये आपका सही है, ठीक है। क्या है, ए गलत है परंतु आर आपका सही है। पहला आंसर यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। और आप लोग किसके साथ जा रहे हो, फर्स्ट के साथ आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। भाई आप लोग आ, वीडियो को अपने दोस्त यारों के पास शेयर करते रहिए जितना हो सके, उनको भी बेनिफिट यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने स्क्रीन पर आ गया। नई भाषा सीखते समय बहुत से विद्यार्थी भाषा के अद्वितीय यानी कि यूनिक उच्चारण संबंधी नियमों के कारण भाषा बोलते समय प्राय आत्मविश्वास की कमी का सामना करते हैं। अब मान लो आपको कोई नई भाषा सीखनी है, मान लो आपको नई भाषा इंग्लिश सीखनी है, कुछ बच्चों को आती भी होगी, अगर किसी को आती है तो मैं लिख देता हूं यहां पर आपको फ्रेंच सीखनी है। क्या सीखनी है, फ्रेंच सीखनी है, ठीक है। तो बहुत से विद्यार्थी उसके यूनिक उच्चारण संबंधी नियमों के कारण भाषा बोलने में क्या होते हैं, कॉन्फिडेंस नहीं रहता, क्या सही बोल पाएंगे नहीं बोल पाएंगे यार, सही कम्युनिकेट कर पाएंगे, फ्रेंच बोल पाएंगे, तो कॉन्फिडेंस नहीं रहता, ठीक है। तो आपको बताना इस समस्या को दूर करने का तरीका क्या है, बताओ भाई इस समस्या को कैसे दूर करा जाएगा, एज ए टीचर बताओ। पहला, जब जब उन्हें समस्या आए उनकी गलती में सुधार किया जाए। देखिए गलती करना बहुत जरूरी है, ठीक है, गलती को हमेशा आपको क्या मानना है, गलती को हमेशा पॉजिटिव मानना है, क्योंकि आपका एनसीएफ 2000 भी कहता है कि जो आपकी गलतियां होती है, आपकी एरर्स होती है, वो आपके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक बहुत बड़ा हिस्सा होती है, ठीक है। यानी सीखने सिखाने की प्रक्रिया में गलती होना बहुत जरूरी है। आप लोग भी जितने क्वेश्चन यहाँ पर अटेम्प्ट करो, जितनी चीजें सीख रहे हो, आप लोग भी यहाँ पर गलती करते हैं। तो दुनिया के अंदर जो भी कोई व्यक्ति लर्निंग करेगा, सीखेगा, वो गलती जरूर करेगा। तो गलती कोई बुरी बात नहीं होती है, पॉजिटिव बात होती है। हालांकि स्कूल के अंदर हम जब गलती करते थे तो हमारे गाल पर थप्पड़ आता था या मुर्गा बनाते थे, ठीक है, मतलब मैं मुर्गा नहीं बना, आप लोग बने होंगे कोई, तो गलती पर मारते थे, गलती पर डांटते थे, जबकि गलती आपकी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का हिस्सा है। बट इसने कह दिया कि उनकी गलती में सुधार किया जाए। यार पहली बात तो आपको एक बात ध्यान रखनी है, अगर बच्चा कोई भी गलती करता है तो तुरंत सुधार उसके अंदर नहीं करना, पहले बच्चों को टाइम दिया जाए, फिर उसको कुछ टीएलएम के माध्यम से समझाया जाए या कुछ और प्रोसेस उसके सामने कराया जाए, फिर बच्चा अगर चीजों को सही कर पा रहा है तो फिर वो ठीक है, अगर नहीं कर पा रहा फिर आप उसको समझिए कि बेटा इसको ऐसे करा जाता है, ठीक है, पुराने तो वाले तरीके से नहीं करता, अबे फिर गलत करके लाया तो चल मुर्गा बन जा, हाथ खड़े हो जा, ठीक है, पीट दिया। तो पनिशमेंट तो आपको पता ही है, हम दे ही नहीं सकते बच्चों को, ठीक है, वरना आरटी की आपकी राइट टू एजुकेशन की धारा आपके ऊपर लग जाएगी। तो पहला आपका गलत है। बच्चे कक्षा में सास और वाचन करें, सास और वाचन करने की बात ही नहीं हो रही यहाँ पर, ठीक है। कहां से करेंगे सास और वाचन, जब इंग्लिश बोलते टाइम कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा अंदर। कक्षा में ऐसे खेलों जैसे गतिविधियों का प्रयोग किया जाए जिसमें मौखिक अंतःक्रियाएं आपकी अधिक हो। देखिए यहां पर लैंग्वेज की बात हो रही है, आप लोग कोई भी भाषा कैसे सीखोगे, इंग्लिश हो, फ्रेंच हो, जर्मनी हो, आपकी कोरियन हो, कोई भी भाषा कैसे सीखोगे, जब बोलोगे मुंह से। और बोलने वाले ऐसे गेम बता दी जाए, पता है गेम कैसे हो जाएगा, डिबेट कराओ, डिबेट कराओ कि चलो भाई कल इंडिया पाकिस्तान उसका ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच है, बताओ कौन जीतेगा। तो एक तरफ इंडिया के समर्थक, एक तरफ ऑस्ट्रेलिया के समर्थक, ठीक है, और जो ऑस्ट्रेलिया का समर्थक निकल गया उसे हम तोड़ देंगे। तो आपस में बच्चे डिबेट करेंगे, और डिबेट किसमें करेंगे, नई भाषा जो सीखेंगे, तो उससे आपकी क्या होगी, जो अंतःक्रिया होगी उससे बच्चा अधिक तरीके से सीखेगा ना। तो आंसर आपका थर्ड सही है। काउंसलर के साथ विशेष वाक थेरेपी सत्र आयोजित किए जाए और ड्रिल यानी प्रैक्टिस के माध्यम से किया जाए। जहां पर भी ड्रिल आ जाए इसके अंदर ड्रिल कर देना ऑप्शन के अंदर, वो कभी आपका ठीक नहीं हो सकता। बाकी मैं देख लूंगा, सीबीएसई से सीबीएसई वालों से मेरी बात है, ठीक है। आंसर थर्ड सही है। तो ड्रिल एंड प्रैक्टिस जहां पर भी एग्जाम में आ जाएगा, क्या काम करना है, ड्रिल कर देना उसको, ठीक है। चलिए, क्योंकि आपकी रोट लर्निंग को बढ़ाता है जो आपकी ड्रिल होती है, ठीक। क्योंकि एग्जामिनर क्या काम करता था पहले, हमने कोई भी गलती करी, अच्छा तूने वाली गलती करी, चल अब तू तेरी ये सजा है, तू इसको कई के बार रिपीट करके लिख के ला, ठीक है। बच्चा फिर उस चीज को रटना शुरू कर देता है, रोट लर्निंग करता है। और हमें आज की डेट के अंदर बच्चों को चीजें रटानी नहीं है, समझानी है, ठीक है। चलिए अगली बात देखते हैं। क्लास थर्ड की अध्यापिका अपने शिक्षार्थियों को नई शब्दावली यानी नई वोकैब से परिचित करवा रही है। निम्नलिखित में से कौन सा नई शब्दावली सिखाने का प्रभावशाली तरीका है? अब आपको नई वोकैब यहां पर परिचित करवानी है, ठीक है। कोई भी नई वोकैब है आप लोग बता सकते हो, कोई नए नए शब्द बता सकते हो मुझे, ठीक है। आप लोग अलग अलग स्टेट से हो, कोई बता दीजिए। अब बताओ कौन सा प्रभावशाली तरीका है। अध्यापिका श्यामपट्ट यानी ब्लैक बोर्ड पर शब्द का अर्थ लिखे और शिक्षार्थियों को उसे याद करने के लिए कह दे, ठीक है। मैं मान लीजिए यहां पर कुछ भी शब्द लिख देता हूं, कोई आपको वोकैब याद करानी है तो मैंने लिख दिया आपका, ठीक है, बताओ अब इसका क्या मतलब है, और इसको याद करके लाना। क्या हो गया, तो हमारी समझ में नहीं आ रहा, ठीक है, याद कहां से करेंगे, तो याद हमें कुछ करना नहीं है। <laughs> अध्यापिका शब्दों के विलोम शब्द बताए और बच्चों की भाषा के उन शब्दों के अर्थ बताए। इसका विलोम शब्द आपका, ठीक है, ये इसका विलोम शब्द है, और फिर बच्चों की उन भाषा के शब्द में अर्थ बताए। अब मान लो मैंने इसका अर्थ भी बता दिया, ठीक है, तो ये आपका तरीका ठीक हो जाएगा, मुझे खुद नहीं पता क्या अर्थ है इसका। <laughs> अध्यापिका बच्चों को शब्दों की ठोस परिभाषा बताए। अब इसकी ठोस परिभाषा मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जैसे आपकी वो परिभाषा उसने बताई थी चतुर्लिंगम, वो तो कौन सी मूवी थी, आमिर खान वाली, थ्री इडियट वाली मूवी थी। तो वो उसका प्रोफेसर पूछता है आमिर खान से कि what is light करके पूछता है कुछ, ठीक है, इस तरीके से पूछता है। तो आमिर खान कुछ एक्सप्लेन करता है इजी भाषा में, वो कहता है नहीं तुम नीचे बैठ जाओ, तुम बताओ। तो भाई चतुर्लिंगम खड़ा होता है, फलाना फलाना फलाना, पूरी डेफिनेशन को रट्टा मार के बता देता है। तो प्रोफेसर कहता है वाह, मतलब क्या क्या टैलेंटेड बच्चा है, ठीक है।
तो आपको ठोस परिभाषा उसको याद नहीं करानी, जहां पर भी परिभाषा है कि डेफिनेशन की बात आ जाएगी, देखते गलत कर देना, वरना पता है जो उसने चतुर्लिंगम ने शो करा था उसके अंदर शब्द कैसे गलत गलत उसने यूज करे थे, और वरना वो मिनिस्टर के सामने पीटते पीटते बचाता है, ठीक है। अध्यापिका स्थिति विशेष के अनुसार उस शब्द का अर्थ समझाने की कोशिश करे, किसके स्थिति विशेष के अनुसार उसका अर्थ समझाने की कोशिश करे। फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, स्थिति के अनुसार अगर उसको समझाएगी, कुछ ऐसी परिस्थितियां बनाएगी, उसको इंगेज करेगी किसी चीज में, वो आपका सबसे बढ़िया तरीका आपका रह जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, कितना छुटकू सा क्वेश्चन दिया है यार, इतने से मैं आ गया। <laughs> भाषा सीखना यानी कि भाषा सीखना यानी कि बात हो रही है आपके लैंग्वेज लर्निंग की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? लैंग्वेज लर्निंग की बात हो रही है, यानी भाषा अधिगम के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। दो कंसेप्ट आपने पढ़े होंगे, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम। देखिए सिंपल सी बात है, जब किसी भाषा को एक नेचुरल प्रोसेस, एक प्राकृतिक रूप से अपने आप ही सीख लिया जाता है, तो वो होती है आपकी भाषा अर्जन होती है। जैसे हमारी जो मातृभाषा होती है, जैसे हमारी जो मदर टंग होती है, इसको हमने अपने परिवार यानी फैमिली से अनुकरण कॉपी करा और अपने आप इसको सीख गए। अगर मान लीजिए हमें कोई दूसरी भाषा सीखनी है तो दूसरी भाषा को सीखने के लिए हमें दूसरी भाषा की किताबों की जरूरत पड़ेगी, दूसरी भाषा के टीचर की जरूरत पड़ेगी, दूसरी भाषा के संसाधनों की जरूरत पड़ेगी यहाँ पर, ठीक है। तो अगर हमें मान लीजिए कोई भी दूसरी भाषा सीखनी है, अगर हमें कोई भी यहाँ पर मातृभाषा के अलावा दूसरी भाषा सीखनी है, तो दूसरी भाषा के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है? हमें जरूरत पड़ती है संसाधनों की, तो वो हो जाएगा आपका लैंग्वेज लर्निंग। तो लैंग्वेज एक्विजिशन यानी कि भाषा अर्जन और लैंग्वेज लर्निंग यानी कि आपकी भाषा अधिगम, ठीक है। आप लोग दोनों को समझ गए। इसने पूछा है भाषा अधिगम किससे संबंधित है, जहां पर दूसरी भाषा को सीखने के लिए संसाधनों की जरूरत पड़ती है। भाषा कौशल से बिल्कुल ठीक बात है, एल एस आर डब्ल्यू, ठीक है, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। इसके साथ में एक और लिखे आप लोग, चिंतन को भी लिखिए, सीटेट के एग्जाम में ये भी आपका कौशल पूछा जाता है, ठीक है। तो ये भाषा के वो चार कौशल या पांच कौशल भी आप लोग मान लीजिए, सीटेट में एक बार पांच कौशल आ गया तो, तो चिंतन भी था आपका। सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना के माध्यम से हम किसी दूसरी भाषा को सीखते हैं, यानी उसका अधिगम करते, तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर यहां पर सही हो जाएगा। अर्जन यहां पर नहीं होगा। प्रोडक्ट एंड प्रोसेस, जो भाषा होती है प्रक्रिया के रूप में और भाषा एक उत्पाद के रूप में, लैंग्वेज जो होती है प्रोसेस के रूप में और प्रोडक्ट के रूप में, इसको मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है, जब हमारी दो दिन बाद से क्लास स्टार्ट हो जाएगी। फर्स्ट आंसर यहां पर आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए यार, देखो कितना बड़ा क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है। ऐसा ही क्वेश्चन आपके सामने इससे पहले वाले सीटेट के अंदर भी आया था। मैंने कहा था ऐसे ऐसे क्वेश्चन के ऊपर नजर डाल लेना, टाइम लगाएंगे आपको, लैंग्वेज भी इनके अंदर अच्छी रहती है, ठीक है। चलिए इसके ऊपर नजर डालते हैं भाई। यहां पर आपके सामने दिए हुए पठन के तरीके यानी पढ़ने के तरीके, और यहां पर दिया हुआ है जो पाठक है यानी पढ़ने वाला है उसको क्या करना चाहिए। तो आपके सामने अनुमान, निष्कर्ष निकालना, संदर्भ से जोड़कर गहन पठन, पाठ्य वस्तु, और यहां पर आपको इसको मैच द फॉलोइंग करना है। तो चलो भाई मेरे साथ मैच द फॉलोइंग करते हैं एक एक करके। पहला दिखा हुआ है लेखक कैसे लिखते हैं, इसके आधार पर यह सुनिश्चित करना चाहिए कि लेखक क्या महसूस यहां पर करते हैं। लेखक कैसे लिखते हैं, देखिए यानी एक तरीके से यहां पर बात हो रही है आपके निष्कर्ष की बात हो रही है, ठीक है। कैसे लिखते हैं इस आधार पर सुनिश्चित करना चाहिए कि लेखक क्या महसूस कर रहा है, यानी कि निष्कर्ष निकालना है। तो हम इसको यहां पर इसके साथ में मैच, मैच कर सकते हैं।
अगला कह रहा है कि अपरिचित शब्दों को, जिनसे हम परिचित नहीं है, उनको समझने के लिए पाठ्य सामग्री के हिस्सों से मदद यहां पर ली जानी चाहिए। क्या ली जानी चाहिए? मदद यहां पर ली जानी चाहिए। तो क्या हो जाएगा? अनुमान नहीं लग रहा, ये हो गया संदर्भ से जोड़ना। कैसे? संदर्भ से जोड़कर हम लोग क्या काम कर सकते हैं? मदद ले सकते हैं। अगर कोई ऐसे हमारे सामने अपरिचित शब्द है जिनको हम नहीं जानते, तो किसी संदर्भ से जोड़कर, एक्टिविटी से जोड़कर, कहानी से जोड़कर हम में यहां पर उनकी यहां पर मदद ले सकते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं, शीर्ष कथन या आपकी जो प्रस्तावना होती है उस पर ध्यान केंद्रित करते हुए यह अर्थ निकालना देखना चाहिए कि सूचनाएं किस तरीके से आपकी संरचित यहां पर की गई है। ठीक है, अब चलिए इसके बारे में बात करते हैं। ज्ञान पठन नहीं, ये हो जाएगा आपका पाठ्य वस्तु, यानी आपके कंटेंट की यहां पर बात हो रही है। ठीक है, अगली बात करते हैं आपकी पाठ्य वस्तु की में भाषा का किस तरीके से प्रयोग किया गया है, इस पर ध्यान केंद्रित आपको करना चाहिए। चलो भाई इसके बारे में देखते हैं। ठीक है, तो पाठ्य वस्तु में भाषा का किस तरीके से प्रयोग किया गया इस पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। यहाँ पर ध्यान आपको लगाना है। ठीक है, यानी अच्छे तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान लगाना है, गहनता में जाना है, गहराई में जाना है, तो आपका गहन पठन हो जाएगा। अब हमारा कौन सा बचा? अनुमान भाई बचा। पाठ्य सामग्री किस बारे में यह जानने के लिए संयोजन के शीर्षकों और चित्रों का प्रयोग यहां पर करना चाहिए। यानी कि यहां पर एक अनुमान लगाना चाहिए कि पाठ्य सामग्री किस बारे में है, एक तरीके से अनुमान लगाना चाहिए। ठीक है, तो आपका ये मैच द फॉलोइंग बन जाएगा, इसमें से देख लेना कौन सा आपका ठीक है। तो बहुत बढ़िया जबरदस्त क्वेश्चन है। ठीक है, लेंथी क्वेश्चन है, एग्जाम में इसी क्वेश्चन में आपको बहुत टाइम भी लग जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हुए आपके सामने बी का आंसर दे रहे हो ज्यादातर। ठीक है, बी बी बी, तो भाई देख लेना ये मैच द फॉलोइंग आपने बी बताया, आपके भरोसे पे मैं बी लगा देता हूँ। ठीक है, चलिए अब देखें यहां पर जो मैंने आपको बताया, अभी मैंने बताया आपको पेपर फर्स्ट के क्वेश्चन बताए जो आपके हिंदी पेडागोजी में पूछे जाते हैं। अब मैं बताऊंगा आपको पेपर सेकंड के क्वेश्चन बताऊंगा, बट मैंने कहा चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो चाहे आपका पेपर सेकंड हो, दोनों के अंदर आपकी सेम सेम लैंग्वेज आती है। तो पेपर फर्स्ट वाले भी इसको मतलब देखना और पेपर सेकंड वाले भी पेपर फर्स्ट को देखा करो, आपकी सेम लैंग्वेज आती है, प्रैक्टिस हो जाती है। मान लीजिए कोई कंसेप्ट ऐसा होता है वो उस पेपर में आ जाता तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा, कोई भी डिफरेंस नहीं है किसी भी प्रकार का। ठीक है, अब हम जो आपके पेपर जो आपका सेकंड हुआ था, ठीक है, जो आपका पेपर सेकंड हुआ था, तो पेपर सेकंड वाले की हम हिंदी पेडागोजी के यहाँ पर बात करते हैं। I hope आपको पेपर फर्स्ट के अंदर मजा आया होगा। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं, आपके सामने क्वेश्चन आ गया, मैंने फर्स्ट से शुरुआत नहीं करा, मैंने नंबर यहाँ पर सोलह लिखा हुआ है। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। शिक्षार्थियों के लिए जो आपकी भाषा शिक्षण अधिगम है उसके लिए कौन सा कक्षाई साधन नहीं है, क्लासरूम का कौन सा रिसोर्स नहीं है भाषा शिक्षण के अधिगम के लिए। पहला क्लास का पुस्तकालय, भाई क्लास के अंदर लाइब्रेरी होनी चाहिए भाषा सीखने के लिए। ठीक है, और एनसीएफ 2005 का कहता है कि बच्चा जो अब लाइब्रेरी में जाएगा अपनी पसंद के अनुसार उसको कोई भी किताब पढ़ने का आपका अधिकार है। वरना गवर्नमेंट स्कूल के अंदर क्या होता है, टीचर बताता है हाँ भाई फलानो आज ये वाली किताब पढ़ोगे, ठीक है, बच्चे ने कोई दूसरी किताब हो गई, अच्छा तू ही बहुत बड़ा फिलोसफर बना, चल ये वाली किताब पढ़ ले। लेकिन अब बच्चों को लाइब्रेरी के अंदर जाकर अपनी मनपसंद पुस्तक पढ़ने का यहाँ पर उसको अधिकार है। दूसरी बात, जो आपकी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आई है उसने कहा है कि जो प्राइवेट स्कूल है और जो गवर्नमेंट स्कूल है आपस में एक दूसरे के संसाधनों की अदला बदली करे।
मान लीजिए किसी प्राइवेट स्कूल के अंदर डिजिटल लाइब्रेरी है, क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंदर डिजिटल चीजों के ऊपर ज्यादा फोकस करा है, जिसमें डिजिटल लाइब्रेरी की भी बात की गई है, तो आपस में एक्सचेंज कर सकते हैं। मान लीजिए गवर्नमेंट स्कूल के पास बहुत बड़ा प्ले ग्राउंड है, तो प्राइवेट स्कूल वाले इसको यूज कर सकते हैं, तो मतलब इस प्रकार से एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पुस्तकालय होना चाहिए, क्लासरूम का संसाधन आपका है, पढ़ने का कोना ये भी आपका होना चाहिए, कक्षाई प्रक्रियाएं हम इसके अंदर नहीं मान सकते, शब्द दीवार होनी चाहिए। आपने देखा है ना, जो आपके सामने कोई भी क्लासरूम है, ठीक है, मान लीजिए आपके सामने क्लासरूम है, तो क्लासरूम में आपने एक वर्ड सुना होगा बाला, आपने क्या सुना हुआ है वर्ड बाला, यानी बिल्डिंग एज लर्निंग एड। अगर इसकी फुल फॉर्म की बात करो, बिल्डिंग एज लर्निंग एड, यानी जो आपके स्कूल है, आपने देखा होगा स्कूलों के अंदर कुछ अल्फाबेट लिखे होते हैं ए बी सी डी, आपके कुछ नंबर्स लिखे होते हैं, आपके कुछ ड्राइंग बनी होती है, सौरमंडल की ड्राइंग बनी होती है, ठीक है, आ, जो आपके राष्ट्रीय प्रतीक है उनके बारे में लिखा होता है। तो ये सब किसके ऊपर लिखा होता है, दीवारों के ऊपर लिखा होता है। अब बच्चा डेली स्कूल जाता है, डेली स्कूल जाता है, डेली उसके सामने नजरों के सामने आएगी तो डेली बच्चा देखेगा, इंटरेस्ट लेगा, अच्छा ये चीज ऐसे दिखती है, अनार ऐसे दिखता है, ठीक है, आम ऐसे दिखता है, और बच्चा उनको बहुत जल्दी तरीके से सीख जाएगा। इसलिए बिल्डिंग को भी एक लर्निंग एड के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। उसी का एक आपका पार्ट है शब्द दीवार, जो शब्दों पर इस प्रकार की ड्राइंग बनी हुई है। I hope आप लोग अपने नजदीक के किसी स्कूल में जाना, सरकारी स्कूल के अंदर, तो आप जब क्लासरूम के अंदर जाओगे तो आपको पूरी क्लासरूम आपको रंगी हुई नजर आएगी, ठीक है। तो आंसर आपका इसमें थर्ड से हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव है और नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। वेरी गुड भाई, ठीक है। सर पेड क्लास कब से शुरू है? भाई पेड क्लास शुरू हो गई है, ठीक है। जो जो जाकर मतलब अपने सारे सब्जेक्ट डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, कंटेंट लेना चाहते हैं, तो Sachin academy official application download करके आप लोग ले लेना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। पढ़ते हैं भाई, अभिकथन यानी अजर्शन, इतने कथन पढ़वा दिए इस बार, मतलब जब से पेपर ऑनलाइन हुआ है, वरना इससे पहले कभी आपके अभिकथन और निष्कर्ष वाले क्वेश्चन नहीं पूछे गए, ठीक है। ऑनलाइन से इनकी शुरुआत हुई जब से निम्नलिखित को पढ़िए, निम्नलिखित को पढ़िए, उसके बाद हम लोग भी पढ़ पढ़ के थक जाते हैं। चलो भाई पढ़ते हैं इसको। भाषा अध्यापक द्वारा व्यक्तिपरक अधिगम, यार देखो इसको अंडरलाइन करो, व्यक्तिपरक अधिगम यानी कि जिसको इंग्लिश में बोला जाता है सब्जेक्टिव लर्निंग। मैं बताऊंगा मतलब इसको आपको डिटेल में जब क्लास चलेगी। ये क्वेश्चन आपका पेपर फर्स्ट की सीडीपी के अंदर भी पूछा गया था, ठीक है। जो आपकी पेपर फर्स्ट की सीडीपी है आ, उसके अंदर पूछा गया था। एग्जैक्ट मुझे क्वेश्चन ध्यान नहीं आ रहा, जब मैं एक्सप्लेन करूंगा तो आपको बताऊंगा। सब्जेक्टिव लर्निंग का क्वेश्चन आया, यानी आपके एग्जाम के अंदर पेपर सेकंड के अंदर लैंग्वेज के अंदर आया और पेपर फर्स्ट की सीडीपी के अंदर आ गया। इसलिए मैंने कहा ना दोनों के आ, बीच में कोई डिफरेंस नहीं बचा, पेपर वन और पेपर टू, बस सोशल साइंस और साइंस का वहां पर रहता है, ठीक है, और ईवीएस का।
तो सब्जेक्टिव लर्निंग क्या होती है? सब्जेक्टिव लर्निंग में बेसिकली आप इतना समझिए कि जहां पर जो बच्चे होते हैं वो अपने एक अनुभव के माध्यम से सीखते हैं, ठीक है, बट उनके सीखने की जो स्पीड होती है वो अलग अलग होती है। अब इसको एक एग्जांपल से सीखना, आप लोग अभी कैसे सीख रहे हो? सभी एक साथ सीख रहे हो, सभी बच्चे अपना ऑनलाइन यहाँ पर सीख रहे हो, ठीक है। तो जो जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ सभी एक साथ सीख रहे हो ना, एक जैसा अनुभव ग्रहण कर रहे हो। ऐसा तो है नहीं कि मैं थोड़ा सा इसके बाद एक और क्लास दूसरे बच्चों के लिए लूंगा। तो आपका जो सीखने का अनुभव है, जो मेरे माध्यम से आप सीख रहे हो, सभी का एक जैसा है। क्या सीखने की जो आपकी स्पीड है क्या वो भी सभी की एक जैसी होगी? जी नहीं, सीखने की स्पीड आपकी एक जैसी नहीं होगी। किसी को यहाँ पर चीजें जल्दी समझ में आ रही होगी, किसको लेट समझ में आ रही होगी, किसको चल रहा होगा यार ये क्या चल रहा है, ये तो हमें कभी कंसेप्ट पढ़े ही नहीं है, ठीक है। तो सीखने की स्पीड अलग है, लेकिन सीखने का अनुभव आपका एक ही है। तो ये बात होती है आपके सब्जेक्टिव लर्निंग की बात होती है। तो जो आपका लैंग्वेज का टीचर है, भाषा अध्यापक है, वो सब्जेक्टिव लर्निंग की योजना तैयार की जानी चाहिए, बिल्कुल तैयार की जानी चाहिए। यही क्वेश्चन आपका एक बार संस्कृत लैंग्वेज के अंदर भी पूछा गया था। वहां पर क्वेश्चन पूछा था कि जो आपका व्यक्तिपरक अधिगम है, यानी जो सब्जेक्टिव लर्निंग है, उसका क्या एक प्रकार है, एक टाइप पूछ लिया, ठीक है, संस्कृत वाले पेपर के अंदर। तो सब्जेक्टिव लर्निंग के टाइप के अंदर वहां पर क्या दिया हुआ था? कंप्यूटर बेस्ड लर्निंग। क्या था आपका? Computer based learning. अब स्कूल के अंदर मान लीजिए जो कंप्यूटर रहते हैं तो सभी बच्चे एक साथ कंप्यूटर पर जाकर चीजें सीखते हैं ना, वो अलग बात है, किसी बच्चे को जल्दी आएगा कंप्यूटर ऑपरेट करना, किसी को कम आया, यानी उनकी स्पीड अलग हुई, लेकिन सीखने का तो अनुभव एक है ना। तो कंप्यूटर बेस्ड लर्निंग किसका एक प्रकार हो जाएगा आपका? सब्जेक्टिव लर्निंग, यानी कि व्यक्तिपरक अधिगम का आपका एक प्रकार हो जाएगा। तो इसकी योजना तैयार करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? अगर मैं इसकी योजना तैयार नहीं करूंगा तो आपका नुकसान है ना, तो करनी चाहिए इसकी योजना, यानी कि अभिकथन यानी अजर्शन यहां पर आपका ठीक है। अब इसने तर्क क्या दिया है यहां पर? नई भाषाओं के अधिगम से शिक्षार्थियों में विविधता होती है, बिल्कुल ठीक बात है। अगर हम कोई नई भाषा सीखते हैं तो उससे क्या देखने को मिलता है? विविधता। और हमारे देश के अंदर विविधता ही देखने को मिलती है, क्लासरूम के अंदर विविधता देखने को मिलता है। कुल मिला के इसको एक शब्द लिखिए, बहुभाषिकता लिखिए, ठीक है, अलग अलग भाषाएं जो देखने को मिलती है, तो ये तो बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन ये तर्क तो ठीक दिया है, लेकिन सब्जेक्टिव लर्निंग से तो इसका कोई लेना देना नहीं है ना। यानी आपके दोनों ठीक है, लेकिन ये इसके सही प्रकार से व्याख्या नहीं कर रहा। ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। है वैसे दोनों ठीक, बट इनके जो संदर्भ में बात कही जा रही है तर्क की, वो आपका अलग है, ठीक है। चलिए बात करते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो भी मैं अपनी क्लास लेता हूं तो मैं सभी चीजें डिटेल में समझाता हूं। तो सोचो पेपर का एनालिसिस मैं आपको कितना डिटेल में करा रहा हूं, जो पर्टिकुलर क्लास चलेगी तो कितना डिटेल में चलेगी, ठीक है। तो तसल्ली से हम लोग पढ़ेंगे, सीखेंगे, ठीक है, रटेंगे कुछ नहीं, मैं आपको सिखाऊंगा और आपको चीजें सीखनी है, ठीक है, रटना कुछ भी नहीं है आपको। एग्जाम में जब आप लोग जाओगे तो आप लोग देखना कोई आपकी रटी हुई चीज आपको काम भी नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि मैं कभी रटने पर फोकस करता ही नहीं, ठीक। आगे देखते हैं, किस विधि में शिक्षार्थियों की जो प्रथम भाषा है, यानी जो पहली भाषा है, प्रथम भाषा शिक्षार्थियों की कौन सी होती है भाई? वो होती है उनकी मातृभाषा, ठीक है। जैसे मेरी मातृभाषा पहली कौन सी है? म-, मेरी मदर टंग है हिंदी है, ठीक है। तो शिक्षार्थी की प्रथम भाषा शिक्षण में केंद्रीय भूमिका निभाती है। बताओ किस विधि में जो मातृभाषा होती है वो केंद्रीय भूमिका निभाती है? पहला संप्रेषणात्मक भाषण शिक्षण विधि में, इसमें नहीं निभाएगी। व्याकरण अनुवाद विधि जिसको कहा जाता है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, क्या कहा जाता है इसको? इसको कहा जाता है ग्रामर ट्रांसलेटर आपका मेथड इसको यहां पर कहा जाता है। व्याकरण अनुवाद विधि क्या होती है, कई बार मैं आपको बता चुका हूं। व्याकरण अनुवाद विधि के अंदर बेसिकली क्या होता है, जब हमें कोई दूसरी भाषा सीखनी होती है, फॉर एग्जांपल आपको दूसरी भाषा आपकी इंग्लिश सीखनी है, कौन सी सीखनी है आपको, दूसरी भाषा आपकी इंग्लिश सीखनी है, तो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड में दूसरी भाषा का पहले ग्रामर बताया जाता है। क्या बताया जाता है इसमें, पहले दूसरी भाषा का ग्रामर बताया जाता है और फिर इसको मातृभाषा से यानी मदर टंग से इसमें हेल्प ली जाती है इस भाषा को सीखने के लिए। दूसरी बात है, इसमें आपका बोलने पर फोकस नहीं किया जाता इस वाली विधि के अंदर, ठीक है। किसमें बोलने पर फोकस नहीं किया जाता, इसमें फोकस किसमें किया जाता है कि पढ़ो और लिखो। किसमें किया जाता है कि आपको दूसरी भाषा सीखनी है तो उसको पढ़ो, उसको लिखो, उसका ग्रामर याद करो। हाँ, मदर टंग की आप यहाँ पर यूज कर सकते हो, मातृभाषा का यहाँ पर आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। मान लीजिए आपको इंग्लिश के अंदर कोई भी अगर इंग्लिश यहाँ पर पढ़ा रहा है, ठीक है, मान लीजिए आप किसी कोचिंग के अंदर गए तो वहां पर आपने आपको जो इंग्लिश पढ़ा रहा है पहले वो आपको इंग्लिश बताता है, फिर मदर टंग में आपको कन्वर्ट करके हिंदी बताता है, ठीक है, और बोलने पर फोकस नहीं करता, कहता है सिर्फ पढ़ो लिखो। तभी तो ये विधि ज्यादा नहीं चल पाई, तभी तो पुरानी विधि हो गई। और आपके सीटेट के एग्जाम में यही क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से बताइए कौन सी विधि है जो प्राचीन विधि के नाम से जानी जाती है, तो ये वाली विधि आपकी प्राचीन विधि है। तो सेकंड आंसर इसके अंदर आपका सही हो जाएगा, जिसमें प्रथम भाषा शिक्षण में केंद्रीय भूमिका में कौन रहती है, मातृभाषा यहाँ पर केंद्रीय भूमिका में आपकी रहती है, ठीक है। कार्य आधारित अधिगम नहीं होगी, डायरेक्ट मेथड भी नहीं होगा। डायरेक्ट मेथड में किसी भाषा को सीधा सीखा जाता है, तो डायरेक्ट मेथड में मातृभाषा की जरूरत नहीं होती, ठीक है। किसी भी भाषा को सीखना है, मान लीजिए इंग्लिश सीखना है, अंग्रेजों से बात कर लो, दोस्ती कर लो, उनके साथ रहना शुरू कर दो, दो तीन महीने में बोलना सीख जाओगे, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकंड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है कि चेतन की जो प्रथम भाषा है यानी उसकी जो मातृभाषा है वो भोजपुरी है, ठीक है भाई चेतन, वह तमिलनाडु गया, अब वह भोजपुरी नहीं बोलता, क्यों भाई चेतन, क्या हो गया तुम्हें? और अपने साथियों से केवल अंग्रेजी में ही बोलता है। ये देखो भाई, देखो मैं आपको एक बात बताता हूं, आजादी से पहले जो हमारे देश के अंदर कमीशन बने थे, उस कमीशन के अंदर 1834 के अंदर, 1834 के अंदर एक बना था आपको मैकाले मिनट्स के नाम से, ठीक है, मैकाले मिनट्स के नाम से एक कमीशन बना था। आपने एक नाम सुना होगा लॉर्ड मैकाले। अब ये भाई साहब लॉर्ड मैकाले हमारे देश के अंदर आए तो चार साल के लिए था। कितना? हमारे देश के अंदर ये भाई साहब आए तो चार साल के लिए थे, लेकिन चार साल में आने के बाद, मरने के बाद भी आज भी जिंदा है। अब क्या हो गया, अश्वत्थामा है क्या? जी नहीं, आज आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है। <laughs> लॉर्ड मैकाले ने क्या काम करा, जब हमारे देश मतलब आजाद नहीं हुआ था, आजादी से पहले की बात बता रहा हूँ, अठारह सौ चौंतीस की बात बता रहा हूँ। यहां से देखो क्वेश्चन भी कैसा आता है अब एग्जाम में आपके। तो लॉर्ड मैकाले ने क्या काम करा कि इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश, सिर्फ इंग्लिश होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? इंग्लिश होनी चाहिए। किताबें इंग्लिश में होनी चाहिए, सिलेबस इंग्लिश में होनी चाहिए, पढ़ाई इंग्लिश में होनी चाहिए, प्रत्येक भाषा आदमी जो इंग्लिश के अंदर बात करे। इन्होंने कहा जो कोर्ट की लैंग्वेज है, जो हमारे जो कोर्ट बने हुए हैं ना, वो भी कोर्ट की लैंग्वेज इंग्लिश होनी चाहिए। सबसे बड़ी बात है आज की डेट के अंदर भी कोई भी कोर्ट हो वहां पर इंग्लिश लैंग्वेज यूज की जाती है। बेचारा जिसका मुकदमा चल रहा होता है उसके लिए वकील बहस करता है, आपस में वकील बहस कर रहे होते हैं, उसको जज साहब सजा भी सुना देते हैं कि इसको जेल के अंदर डाल दो, बीस साल की सजा है, इसको फांसी लगा देंगे। और बेचारा खड़ा रहता है जिसको इंग्लिश नहीं आती कि यार पता नहीं क्या चल रहा है मेरे बारे में, <laughs> ठीक है। तो यार ये कोई सही परंपरा है? अगर हमारा देश है तो हमारे देश के अंदर कोई इंग्लिश की इतनी तवज्जो देनी चाहिए? हमें अपनी जो तवज्जो देनी चाहिए हिंदी की भी नहीं देनी चाहिए, हमें जो तवज्जो देनी चाहिए वो देनी चाहिए मातृभाषा की, ठीक है। किसकी देनी चाहिए? वो हमें देनी चाहिए मातृभाषा की। अगर बच्चे की यह मातृभाषा भोजपुरी है, अगर बच्चे की मातृभाषा तमिल है, अगर बच्चे की मातृभाषा हिंदी है, उसको सबसे महत्वपूर्ण हमको मानना है, ठीक है। तो यहां पर जो कोर्ट की भी लैंग्वेज बनाई इन्होंने इंग्लिश बनाई, लाइब्रेरी या किताबें या रिसोर्स की बात करें इंग्लिश में बत के। और दूसरी बात, जो फंड दिया, जो हमारे भारत के लिए उस टाइम पर जो गुलाम था उसके लिए फंड दिया, वो भी ज्यादातर इंग्लिश के उत्थान के लिए फंड दिया। इसलिए मैंने कहा भाई साहब चार साल के लिए हमारे देश के अंदर आए, लेकिन अब मरने के बाद भी छाप छोड़कर चले गए। आज की डेट के अंदर भी कुछ ना कुछ कोई शब्द यहाँ पर इंग्लिश के जरूर बोलते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं आगे क्वेश्चन की। जब नई द्वितीयक भाषा प्रथम भाषा का स्थान ले लेती है तो यह स्थिति किस बात की आपकी द्योतक है? यानी जब नई द्वितीयक भाषा, द्वितीयक भाषा कौन सी है? मान लीजिए इंग्लिश है, ठीक है, नहीं द्वितीयक भाषा इसकी अंग्रेजी है, उसने प्रथम भाषा का स्थान ले लिया, यानी उसकी मातृभाषा का स्थान ले लिया, तो यह कौन सी स्थिति है? अब बताओ ये कौन सी स्थिति है। पहला आपका कोड मिक्सिंग, देखिए आपके सामने दो कंसेप्ट आते हैं, एक बेसिकली कोड के ही दोनों प्रकार है, कोड के दो प्रकार होते हैं, कोड मिक्सचर और आपका आ, ये कोड मिक्सिंग जो आता है और कोड परिवर्तन आता है, ठीक है। तो कोड मिक्सचर और कोड परिवर्तन क्या होते हैं दोनों मैं आपको बताऊंगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आएगा तब आपको बताऊंगा, ठीक है, इसी वीडियो में आने वाला है ये। यहां पर ये नहीं होगा। ऋणात्मक द्विभाषावाद, यहां पर कैसा हो रहा है द्विभाषावाद कि भाई साहब को पहले भोजपुरी आती थी, उसने कहा नहीं भोजपुरी हम नहीं सीखेंगे, हमारे तो जो आपके आइडल रही है लॉर्ड मैकाले, तो लॉर्ड मैकाले की हम इंग्लिश लैंग्वेज सीखेंगे, भोजपुरी नहीं सीखेंगे। अरे भोजपुरी बहुत बढ़िया लैंग्वेज है, अब हमारी जो भी मातृभाषा है वो बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो द्विभाषावाद हुआ, यानी दो भाषा वो जानता है, उसमें ऋणात्मक हुआ, यानी कि आपका नेगेटिव हुआ, क्योंकि इस बंदे ने क्या काम करा, भोजपुर नहीं बोलता, सिर्फ अपने दोस्तों से इंग्लिश से बात करता है, तो आपका कैसा हुआ, द्विभाषावाद नेगेटिव हुआ। तो सेकंड आंसर आपका सी हो जाएगा। और कोड मिक्सचर या कोड मिक्सिंग या कोड स्विचिंग अगला क्वेश्चन आने वाला हूं, वो मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। तो आपने देखा, क्या आप इस बात से सहमत हो कि हमारे देश के अंदर मातृभाषा को सर्वोपरि मानना चाहिए, कोर्ट की भी जो लैंग्वेज होनी चाहिए वो हिंदी या सबसे बेस्ट होगा आपकी मातृभाषा होनी चाहिए, क्योंकि हमारे कोर्ट के अंदर भी बहुत सारे हमारे जज साहब ऐसे होते हैं जो अलग अलग मातृभाषा से होती है, मतलब मेरे ख्याल से ये चीज आपकी होनी चाहिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा पठन पूर्व गतिविधि यानी पढ़ने से पहले की गतिविधि को समर्थित करता है? बताओ भाई। पहला, शिक्षार्थियों को काम का सारांशीकरण करने को कहना, यानी काम का सारा निचोड़ करने के लिए कह दो, तो पढ़ने से पहले क्या गतिविधि कर दो कि पहले ही निचोड़ निकाल दे, ठीक है, <laughs> इसको तो छोड़ो। अनुमान लगाने से संबंधित कार्य का प्रयोग दो, बिल्कुल ठीक बात है। अगर मान लीजिए कोई भी चीज आपको पढ़नी है, मान लीजिए आपको यही पढ़ना है, सीटेट के बारे में पढ़ना है, तो उससे पहले क्या काम करो, अनुमान लगाने से संबंधित काम दे दो। मैं क्या कहूंगा कि बेटा एक काम करो, सीटेट की तैयारी करने से पहले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा लो या मॉक टेस्ट लगा लो, ठीक है, इससे आपको पता लग जाएगा कि कैसा कैसा पेपर आपके एग्जाम में आता है, तो ठीक रहेगा गलत रहेगा, ठीक रहेगा भाई आपका।
अगला है व्याकरणिक संरचनाओं का शिक्षण। हमें शिक्षण व्याकरणिक संरचनाओं का नहीं देना, व्याकरण एग्जाम में आ जाए मेरा नाम ले देना, काट देना इसको, ठीक है। आपका भावानुवाद संबंधी कार्यों का प्रयोग नहीं, सेकंड आंसर आपका सही हो जाएगा। इसलिए कहते हैं कोई भी पेपर करने से पहले पीवाईक्यू लगा लिया करो या मॉक टेस्ट लगा लिया करो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन, उपचारात्मक शिक्षण, यानी कि यहां पर बात हो रही है आपके रिमीडियल टीचिंग की बात हो रही है। देखिए दो टर्म आपके सामने देखने को मिलती है, एक होती है आपकी निदानात्मक, एक होती है आपकी निदानात्मक, ठीक है, एक होती है आपकी निदानात्मक होती है और एक होती है आपकी निदाना उपचारात्मक। निदानात्मक में क्या होता है, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, यानी कि इसके अंदर क्या होता है, समस्याओं की पहचान की जाती है, ठीक है, समस्याओं की पहचान की जाती है किसके अंदर, आपके रिमीडियल के अंदर, यानी कि आपके डायग्नोस्टिक के अंदर, ठीक है। जब समस्याओं की पहचान की जाती है, ठीक है, जिसका एक मैं एग्जांपल बहुत पहले से ही देता आ रहा हूं, ठीक है, और बहुत फेमस है मेरा एग्जांपल, ठीक है। वो जब आप लोग डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर सबसे पहले आपको क्या काम करता है, मान लीजिए कोई मरीज है, वो आपको सबसे पहले डायग्नोस करता है, आपका निदान करता है, हाँ भाई तुमको क्या दिक्कत है, या इसका पहले एक्सरे कराओ या ब्लड टेस्ट कराओ। सबसे पहले वो जानता है कि प्रॉब्लम क्या है, समस्या क्या है, तो समस्या की पहले पहचान की जाती है, उसका डायग्नोस किया जाता है, ठीक है। क्या होता है आपका डायग्नोस्टिक के अंदर सबसे पहले समस्या की पहचान की जाती है। समस्या की पहचान करने के बाद तभी तो डॉक्टर उपचार करता है। ठीक उसी प्रकार से जो आपका टीचर रहता है उसको पहले बच्चे की जो भी समस्या आ रही है सीखने के दौरान उनकी पहचान करनी चाहिए कि कहां पर कर रहा है, कितनी कर रहा है, और पहचान करने के बाद फिर उसको उपचारात्मक शिक्षण यहां पर देना चाहिए। I hope आप लोग इस कंसेप्ट को समझे होंगे। और उपचारात्मक शिक्षण कैसे देना है, बहुत अलग अलग प्रकार से, जब मेरी क्लास शुरू होगी जब देखना कितने प्रकार होते हैं, ठीक है। चलिए अब कौन सा सही है इसके बारे में। पहला प्रदर्शन यानी जो परफॉर्मेंस होती है, जो अचीवमेंट होती है, उसमें सुधार हेतु मदद देना, बिल्कुल ठीक बात है। उपचारात्मक शिक्षण हम इसलिए तो दे रहे हैं ताकि जो मरीज है वो ठीक हो जाए, ताकि जो बच्चे की जो परफॉर्मेंस है सीखने के दौरान वो आपकी बढ़ जाए, तो इसलिए मदद की जा रही है। आंसर पहला ही हो जाएगा। पिछड़े विद्यार्थियों के साथ सहानुभूति दर्शाना, देखिए बच्चा चाहे कैसा भी हो, पिछड़ा हो, अमीर हो, गरीब हो, एक्स वाई जेड कोई भी हो, आप उसके साथ सहानुभूति नहीं रख सकते, आपको उसके साथ रखनी है समानुभूति। क्या रखनी है आपको? छोटे बच्चे जो स्कूल के अंदर आपके बच्चे रहेंगे, समानुभूति। देखिए दो अलग अलग वर्ड होते हैं, सिंपैथी और आपका इंपैथी। ये क्या होता है? सहानुभूति होता है आपका, सिंपैथी होता है। क्या होता है? सहानुभूति आपका सिंपैथी होता है, और समानुभूति होता है आपका इंपैथी होता है। क्या होता है? इंपैथी होता है। सहानुभूति का मतलब होता है हमें किसी के प्रति अपनी दया, मतलब हम दिखा रहे हैं, जैसे आप लोग तैयारी कर रहे हो तो मैं क्या कहूंगा कि यार बेचारे बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अभी तो सीटेट देंगे, फिर ये भर्ती का भी इंतजार करेंगे, आगे एग्जाम की तैयारी करेंगे, तो पता नहीं यार कब तक इनकी नौकरी लगेगी, तो मैं आपके प्रति दया दिखा रहा हूँ, ठीक है। या कोई पिछड़ा बच्चा उसके प्रति दया दिखा रहा हूं, कोई दिव्यांग बच्चा उसके प्रति दया दिखा रहा हूं, तो ये हो जाएगी आपकी सहानुभूति। लेकिन जैसा बच्चा फील कर रहा है सेम उसी फीलिंग को अगर टीचर भी समझे तो ये हो जाती है आपकी इंपैथी, यानी कि समानुभूति। तो आप दूसरे पर दया दिखाओगे या उसकी जैसे वो फीलिंग से गुजर रहा है, जैसा फील कर रहा है वैसा फील आप करोगे, समानुभूति करेंगे ना, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा? समानुभूति आपका हो जाएगा, ठीक है। तो सहानुभूति की जगह आपका समानुभूति दर्शाना गलत।
अचीवमेंट में सुधार हेतु अतिरिक्त अंक देना, हमें बच्चों को जहां पर भी नंबर की यानी अंक की ग्रेड देने की बात आ जाए उसको गलत काट देना। आप कहोगे सर हमारे स्कूल के अंदर हमारे पेरेंट्स तो इसी के ऊपर फोकस करते थे, हमारे खुद करते थे, ठीक है। हमारे क्लासरूम के अंदर जो फर्स्ट सेकंड आ जाते थे तो उनको बताते थे देख इस बार ये भी फर्स्ट आ गया, इस बार भी सेकंड आ गया। हालांकि हमने प्रोग्रेस बहुत अच्छी करी होती थी, ठीक है, कि यार इस बार तो इतने बढ़िया नंबर आए, लेकिन पेरेंट्स किस पर फोकस करते हैं आज की डेट के अंदर भी बच्चों को मारते भी थे, आज भी मारते होंगे कि नंबर बढ़िया लेकर आ। कोई बच्चा निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट भी लेकर आ गया, उसके घर वाले टेंशन में, अबे पॉइंट एक कहाँ रह गया, पूरा सौ ही लेकर आता। तो आज की डेट के अंदर आपको नंबर और ग्रेड के ऊपर ध्यान नहीं देना, आज की डेट के अंदर आपको ध्यान देना है कि बच्चे में स्किल कैसी है, यानी आज का जो डेट चल रहा है स्किल का डेट आपका चल रहा है। मेधावी यानी जो आपके प्रति या आपके गिफ्टेड बच्चे उनको अतिरिक्त ध्यान देना, सभी को एक साथ ध्यान देना है, तभी समावेशी शिक्षा का कंसेप्ट पूरा होगा। आंसर आपका पहला सही यहां पर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। अरे भाई पढ़ रहे हैं <laughs> अभी कथन अजर्शन आपको दिया हुआ है, ठीक है, चलो पढ़ते हैं। अंग्रेजी भारत में एक सह राजकीय भाषा है। देखो भाई आपको मैंने क्या बताया, लॉर्ड मैकाले की बात बताई, अट्ठारह सौ चौंतीस के अंदर जो आपके मेटाली मिंटन, मैकाले मिंटन के नाम से आपका बना, जो आपका युग बना, ठीक है। तो लॉर्ड मैकाले ने क्या करा, इंग्लिश इंग्लिश इंग्लिश, सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए। बट जो आपकी भारत है, यानी हमारे भी बात है, भारत में जो आपकी इंग्लिश है वो को ऑफिशियल लैंग्वेज है। ये आपकी इंग्लिश संस्कृत या दूसरी लैंग्वेज के अंदर भी क्वेश्चन पूछा जाता था, इसलिए मैंने कहा लॉर्ड मैकाले मतलब कितना प्रभाव हमारे देश के ऊपर छोड़ कर गए है। हमारे देश की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। हमारे देश की कोई भी राष्ट्रभाषा नहीं है। हमारे देश की जो राजभाषा है ना, वो राजभाषा हमारे देश की आपकी हिंदी हमारे देश की राजभाषा है, ठीक है, जिसको आप लोग चौदह सितंबर को आप लोग सेलिब्रेट करते हो। अगर किसी को डेट पता है तो डेट बताइए किस डेट से राजभाषा जो हिंदी बनाई गई थी, ठीक है। इसके पीछे की बहुत बड़ी स्टोरी है। जब हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की बात हुई थी तो बहुत इसके ऊपर प्रदर्शन हुए, खासकर जो साउथ के स्टेट है, दक्षिण जो राज्य होते हैं उसमें बहुत हंगामा हुआ, बहुत से लोगों की जान चली गई। तो मतलब वो साउथ की तरफ के जो लोग हैं वो कतई बर्दाश्त नहीं करते कि हम हिंदी को पढ़ेंगे, हिंदी हमारे ऊपर थोपी जा रही है। बिल्कुल ठीक है, वैसे भी जो जिसकी मातृभाषा उसी को मतलब आगे बढ़ाना चाहिए। अगर उनकी मातृभाषा तमिल है, कन्नड़ है, उसको बढ़ाना चाहिए। अगर इधर की हिंदी है तो हिंदी को बढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो हमारे देश की कोई राष्ट्रभाषा नहीं है, राज्य भाषा है। और जो इंग्लिश है वो भारत में राज शहर राजकीय भाषा है। अगर राजभाषा आ जाएगी तो हिंदी, और शहर राजकीय भाषा आ जाएगी तो आपकी इंग्लिश आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपका अभिकथन यानी अर्जशन आपका ठीक हुआ। अब इसमें तर्क क्या दिया है कि भारतीय विद्यालयों में अंग्रेजी को विदेशी भाषा की तरह पढ़ाया जाता है। जी नहीं, देखिए आपका एक पहले से कंसेप्ट चलता आ रहा है थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला। क्या चलता आ रहा है आपका? थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला, जिसको हिंदी में कहा जाता है त्रिभाषा सूत्र, जिसके अंदर हमें स्कूल के अंदर बच्चों को तीन भाषाएं पढ़ानी बहुत जरूरी है। इन तीन भाषाओं में जो सबसे पहली भाषा होती है वो होती है बच्चे की मातृभाषा, यानी कि बच्चे की मदर टंग, यानी कोई भी उसकी मातृभाषा हो, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूं कि सबसे ज्यादा फोकस आपको बच्चे की मातृभाषा पर करना है। तो सबसे पहले स्कूल में हमें बच्चे की मातृभाषा पढ़ानी है। अगर मान लीजिए बच्चा साउथ का है, तमिल बोलता है, तो तमिल बच्चा पढ़ेगा, उसको पढ़ाई जाएगी। अगर हमारी साइड का नॉर्थ इंडिया का है, अगर बच्चे की मातृभाषा हिंदी है तो उसको हिंदी यहाँ पर स्कूल में पढ़ाई जाएगी। दूसरी उसको पढ़ाई जाएगी यहाँ पर, जैसे यहाँ पर हिंदी हो गई, नॉर्थ की बात करो तो इंग्लिश पढ़ाई जाएगी। और तीसरी कोई आप इसके अंदर रख सकते हो मॉडर्न लैंग्वेज या रीजनल के रूप में रख सकते हो, जैसे साउथ के स्टेट की कोई लैंग्वेज रख ली, नॉर्थ ईस्ट की कोई रख ली। तो इंग्लिश को विदेशी भाषा की तरह पढ़ा, पढ़ाया नहीं जाता भाई, आपका लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये आपका गलत है, ए सही है परंतु आर गलत है। तो पहला आंसर यहाँ पर आपका ठीक हो जाएगा। और आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो, पहले के साथ आप लोग जा रहे हो, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा की विशेषता नहीं है, ठीक है। भाषा की विशेषता के बारे में दिया हुआ है। पहला, भाषा जो होती है सांकेतिक होती है, यानी कि भाषा के अंदर क्या किया जाता है, साइन का यूज किया जाता है। आप लोगों ने देखी है ना, जो साइन लैंग्वेज यूज करते हैं, जैसे मान लीजिए कोई दिव्यांग है तो साइन लैंग्वेज के माध्यम से वो लोग अपनी बातों को एक्सप्रेस करते हैं और समझते हैं। तो भाषा सांकेतिक होती है, ठीक है। जैसे मैं भी कुछ आपको बताऊं, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, जैसे मैंने वो गेम खेला था जिसमें बच्चों को इंगेज करा जाता है, ठीक है। तो अब एक गेम मैं खेलता हूं, बताना मैंने क्या लिखा है, ठीक है। अब मैं बोलूंगा नहीं, सिर्फ साइन लैंग्वेज के माध्यम से आपको बताऊंगा, ठीक है। ठीक है, अब बताओ तीन शब्द में मैंने क्या कहा है, ठीक है। तो साइन लैंग्वेज के माध्यम से मैंने आपको बताया। तो भाषा साइन लैंग्वेज के माध्यम से भी हम यूज करते हैं, ठीक है। भाषा स्थिर है, यानी कि बात हो रही है भाषा जो है यहाँ पर स्टेबल है। देखिए आपको एक बात ध्यान रखनी है, भाषा स्टेबल नहीं होती, जो भाषा होती है वो भाषा आपकी स्थिर होती, अस्थिर होती है। मतलब भाषा जो होती है टाइम टू टाइम आपकी चेंज होती रहती है। आज से पहले जो भाषाएं बोली जाती थी और आज के अंदर जो भाषाएं बोली जाती है उसके अंदर आपका कितना परिवर्तन देखने को मिला है। आप लोग अगर एक जगह पर रह रहे हो, 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर जाओगे तो वहां पर आपको भाषा बदली हुई देखने को मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर जैसे मैं यहाँ पर दिल्ली में हूँ तो दिल्ली के अंदर अगर मान लीजिए कोई लैंग्वेज बोली जाती है तो हम उससे क्या बोलते हैं कि हेलो फ्रेंड या हेलो भाई, व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या कर रहे हो, मतलब इस प्रकार की एक लैंग्वेज बोली जाती है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा जैसे दूसरे सटीक से आपके जिले में जाओगे, जैसे मान लीजिए नोएडा ग्रेटर नोएडा की तरफ जाओगे तो वहां पर जैसे ज्यादातर गुजर बोलते हैं कि और भाई कहाँ हो रहा है, कहाँ चल रहा तेरे घर में, ठीक है। या जैसे बोलते हैं पांच को बोलते हैं पोच बोलते हैं कि पोच नंबर आए या पोच दबा दे, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब शब्दों को बोलते हैं, अरे पौनी लिया। अगर हम बागपत की तरफ जाओगे तो बागपत की तरफ वहां पर बिल्कुल लठ मार खड़ी भाषा बोलेंगे, अरे कहाँ जा रहा, इंगे चला जा या उंगे चला जा, ठीक है। तो आप देखते हो कि जो भाषा होती है, जो भाषा होती है ना वो आपकी स्थिर आपकी नहीं रहती, ठीक है। तो आपको ये बात बिल्कुल क्लियर समझनी है, इस चीज को आपको बिल्कुल नोटिफाइड रखना है कि डेट योर जो आपकी आपकी जो भाषा होती है ना, ये आपकी स्टेबल नहीं होती है, ये आपकी क्या होती है, अस्थिर होती है, यानी चेंज होती रहती है। तो आपकी विशेषता नहीं है, गलत आपका यही हो जाएगा और गलत का भाई यही है, ठीक है, गलत ही। भाषा सामाजिक होती है, बिल्कुल ठीक बात है, सामाजिक होती है जो आपकी भाषा होती है, और भाषा व्यवस्थित भी होती है, तो सेकंड आंसर ठीक हो जाएगा क्योंकि ये आपका गलत होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। तुम्हारी कितने क्वेश्चन पढ़वा दी यार, पढ़ो भाई अभी कथन यानी अजरसन का क्वेश्चन पढ़ो, ठीक है। पहले के पहले के ज्ञान के प्रत्यास्मरण के लिए विद्यार्थियों को संकेत देना महत्वपूर्ण है, बिल्कुल ठीक बात है। क्या यहां पर दे रहा है, पहले के ज्ञान के प्रत्यास्मरण के लिए। अब आप लोग यहाँ पर सीटेट की तैयारी करने आए हो, तो सीटेट से पहले मैं आपको क्या काम कर रहा हूं, पेपर का डिस्कशन करा रहा हूं कि देखो बच्चों आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये टॉपिक पूछे जाते हैं, और ये ये चीज मैं आपको पढ़ाऊंगा, ये चीज आपको पढ़नी है। तो पहले के ज्ञान का मैंने आपको क्या काम करा है, प्रत्यास्मरण करा, आपको चीजें याद दिलाई, ठीक है। तो इसके लिए विद्यार्थियों को संकेत देना महत्वपूर्ण है। संकेत ही तो दे रहा हूं कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ये चीज पढ़नी होती है, ठीक है। तो ये आपके लिए ठीक है ना भाई, आपका जो संकेत दे रहा हूं ठीक है भाई आपका। अब आगे तर्क यानी कि रीजन आपको क्या दिया हुआ है, रीजन आपको दिया है कि जो पहले के ज्ञान का जो प्रत्यास्मरण आपने आपको मैं करवा रहा हूं, इससे विद्यार्थियों को जानी गई भाषा से नई भाषा संबद्धता स्थापित करने में मदद मिलती है। अब आपको बिल्कुल इससे हेल्प मिलेगी कि यार सर ने जो जो चीजें बता रहे, जो कंसेप्ट बता रहे हैं, यानी कि जो आपकी अब लैंग्वेज आती है, कोई भी लैंग्वेज आती है, अब ऐसी पूछी जाती है, तो नई भाषा से संबंधता स्थापित करने में मदद मिल रही है ना, या मदद नहीं मिल रही? अगर मना कर दोगे तो अभी क्लास बंद कर दूंगा, ठीक है। मदद मिलती है ना, हाँ भाई गधो मदद मिलती है, तो तर्क आपका बिल्कुल ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, दोनों ठीक है और इसकी सही प्रकार की व्याख्या भी कर रहा है, तो आंसर आपका फोर्थ आंसर सही हो जाएगा। I hope आप लोगों ने फोर्थ के साथ यहां पर लगाया होगा, डी डी आपने लगाया होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यहां पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा। क्लास एट की अध्यापिका ने अपने विद्यार्थियों को प्रदत्त कार्य यानी कि जो आपका असाइनमेंट वर्क जो होता है या होमवर्क भी आप लोग इसको बोल सकते हो, इसके रूप में घर में ऊर्जा बचत से संबंधित एक लीफलेट, ठीक है। लीफलेट पता है क्या होता है? लीफलेट होता है एक तरीके का इंफॉर्मेशन लेटर। क्या होता है? लीफलेट होता है आपका इंफॉर्मेशन लेटर होता है। जैसा आप लोग स्कूल में जाते होंगे या कंपनी के अंदर जाते होंगे, या छोड़ो न्यूज़पेपर के अंदर आपने देखा है कोई वो कंपनी जो एड निकालती है या कोई कंपनी मान लीजिए जॉब निकालती है तो लीफलेट बनाकर निकालती है, इंफॉर्मेशन रहती है कि भाई हम आपको इतनी जॉब देंगे, आइए जुझारू कर्मचारी हमारे अंदर ही काम करिए, ये सब चीज। तो ये होता है आपका लीफलेट, इंफॉर्मेशन आपका लेटर आप लोग इसको कह सकते हो, पत्र प्रपत्र कह सकते हो, ठीक है। तो उसको बनाने के लिए कह दिया, तो इसी प्रकार की ऊर्जा बचत से संबंधित एक लीफलेट बनाने के लिए बच्चों को कह दिया। यह काम भाषा की किस विशेषता को पोषित करेगा? बताओ किस विशेषता को पोषित करेगा? पहला प्रश्न स्वरूप, क्या यहां पर प्रश्न स्वरूप को कर रहा है?
सकारात्मक आदेश सूचक हो जाएगा, पॉजिटिव आपका इंस्ट्रक्शन यहां पर हो जाएगा। लीफलेट बनाने को कह दिया, अब लीफलेट के अंदर बच्चा क्या काम करेगा, एक्टिविटी करेगा, यार ऊर्जा की बचत करनी है तो कुछ ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशन डालता हूं कि भाई ज्यादा लाइट का ऐसे यूज मत करो, अननेसेसरी चीजें मत करो, ठीक है, गलत तरीके से एनर्जी का और दूसरे तरीके में मत लाओ। तो ऐसी एक लीफलेट बनाकर बच्चा तैयार करेगा, तो ये पॉजिटिव हो गया जो हो गया, ठीक है। तो आंसर आपका सेकंड इसके अंदर ठीक हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन देखते हैं आपके सामने स्क्रीन पर। इस ये चार ही क्वेश्चन हम बचे हैं, फिर आपकी क्लास खत्म, और ईमानदारी से अपना स्कोर फिर आप लोग मुझे बताना, ठीक है। ठीक है भाई सर, सीटेट का कोर्स लिए, पेमेंट कर दिए पर ओपन नहीं हो रहा है <laughs> फिर से पेमेंट करने को बोल रहा है <laughs> ऐसा आपने उसको लॉगिन लॉग आउट मार दिया होगा, ठीक है, तो अपनी डिटेल सही भरिए, आपका लॉगिन हो जाएगा, और ठीक है, वरना व्हाट्सअप नंबर दिया रहता है उस पर मैसेज कर देना, ठीक है। बहुत बच्चे रहते हैं, कोई पेपर वन की जगह पेपर टू लेता है, पेपर टू की जगह पेपर वन ले लेता है, या कोई ऐसे लॉग आउट कर देता है। तो ये सुविधा आपको कहीं नहीं मिलेगी मेरे अलावा, क्योंकि मैंने अपनी एक टीम इसी के लिए बैठा रखी है कि जो बच्चे गलती करते हैं इनका समाधान कर दिया करो, ठीक है। तो आप लोग बड़े हो गए हो, ऐसी गलतियां मत करा करो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक पाठ योजना बनाते समय, मुझे प्यास भी लगाई है भाई आपकी, एक लेसन प्लान तैयार करते समय, लेसन प्लान आप लोगों ने अपने टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स के अंदर क्या होगा, तो लेसन प्लान हमें करना जरूरी है ना, बिल्कुल ठीक है, जरूरी है। तो लेसन प्लान करते समय उसका उद्देश्य, अब लेसन प्लान के कई कई सारे उद्देश्य होते हैं आपके, ठीक है। अभी बताना कमेंट बॉक्स में कौन कौन से उद्देश्य है, पढ़ के आए हो ना अपने कॉलेज के अंदर, बताओ दो चार उद्देश्य बताओ लेसन प्लान के, ठीक है। तो उसका उद्देश्य निश्चित किया गया कि विद्यार्थियों को यह सिखाया जाए कि ग्राहकों के साथ विशिष्ट व्यापार संबंधी संप्रेषण कैसे किया जाए। तो यह उद्देश्य नीचे दी गई किस विधा से मेल खाता है, रिपोर्ट, वर्णन, आर्टिकल या फिर आपका पत्र। आंसर बताओ यार, तब तक मैं थोड़ा सा पानी और पी लूं क्योंकि सवा घंटा हो गया बोलते बोलते, ठीक है जी। बताओ जल्दी आंसर इसका क्या हो जाएगा। देखो यार, एक बच्चा कह रहा सर जी क्या हाल है, चाहे तो यूट्यूब वाले हो, ठीक है, चाहे मेरे से उम्र में बड़ा हो छोटा हो, चाहे गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे रहते थे, आज तक किसी ने टीचर माना ही नहीं भाई, ठीक है। छोटे बच्चे भी जो है ना, मतलब और दूसरे से नाराज हो जाएंगे, टीचर से, किसी और से नाराज हो जाएंगे, ठीक है, मतलब उनसे डरेंगे, लेकिन मेरे से नहीं डरते थे, ठीक है, बिल्कुल खौफ नहीं रहता था मेरा, चाहे यूट्यूब वाले हो या ये हो। और यार क्या हाल है, और सर क्या हाल है, और सर जी कैसी चल रही है, और शादी कब करवा रहे हो, हमें कब बुलवा रहे हो। अबे भाई देख लिया करो, तुम्हारा टीचर हूँ मैं। शुरू से जितने भी बच्चे शुरू से चैनल से जुड़े थे यही चलता आता है, ठीक है। तो ये शुरू से मेरा एक ही है, मुझे जो भी बच्चे होते हैं, चाहे छोटा बच्चा हो मेरे घर के अंदर हो, चाहे स्कूल का बच्चा हो, चाहे आप लोग यूट्यूब वाले हो, क्योंकि आप लोगों को लगता है कि आप लोग बड़े हो, लेकिन जब एज ए टीचर की दृष्टि से आप देखोगे ना, तो मुझे ऐसा लगता है सामने छोटे बच्चे ही है, तो मैं उन्हीं को पढ़ा रहा हूँ, <laughs> ठीक है। तो थोड़ी इज्जत बख्श दिया करो, क्या हाल है यार। तो क्या था इसका <laughs> आंसर, इसमें पत्र, ठीक है। तो पत्र आपका ठीक हो जाएगा जब आपके लेसन प्लान के उद्देश्य बताऊंगा तब आपका हो जाएगा, जिससे आपके संप्रेषण उनके साथ, ग्राहकों के साथ किया जा सके, ठीक है, पत्र के माध्यम से।
फोर्थ आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ऐसे स्टूडेंट है जैसा भी जो जॉब भी लग जाती है, जो इंटरव्यू के अंदर आते हैं, बहुत उम्र में बड़े भी होते हैं, ठीक है, और बिल्कुल मतलब ऐसे फ्रेंडली रहते हैं, और मेरे से ही कम एज के जो टीचर होते हैं उनसे डरे डरे फिरते हैं। तो मेरा डर तो मतलब बच्चों में किसी में है ही नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। मेरे घर के बच्चे मुझे मतलब एक ऑब्जेक्ट की तरह यूज करते हैं, कभी आके मेरा गला पकड़ लेंगे, मेरा मुंह दबा देंगे, ठीक है, पैर दबा देंगे। और जैसे अभी ये छोटा भाई बैठा हुआ है ना, इसको कुछ नहीं करेंगे, ये धमका कर भगा देता है उन्हें, तो इसके पास नहीं जाएंगे, मम्मी पापा के पास ज़्यादा नहीं जाते, मुझे तोड़ते हैं तसल्ली से बढ़िया करके, ठीक है, कुछ समझते ही नहीं वो भी, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर। एक अध्यापक ने अपने विद्यार्थियों को एक चित्र में चार वाद्य यंत्र देखने के लिए कहा। मान लीजिए कोई भी आपका एक ये चित्र है, इसके अंदर चार म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बने हुए हैं, तो एक तो ढोलक ले लेते हैं <laughs> एक के अंदर वो भोंपू ले लेते हैं जो शादियों के बजता है पोम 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 करके, दूसरा एक दो और बता दो आप लोग क्या बजते हैं, एक वो भी तो बजता है छन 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 हाथ का जो बैठा है। तो ऐसे चार वाद्य यंत्र लेने के लिए कहा। आगे ये कहा कि आपस में चर्चा करो कि विभिन्न संगीत समारोह में इनका प्रयोग क्यों किया जाता है। तो संज्ञानात्मक कौशल उस कॉग्निटिव स्किल का चयन कीजिए जो इस गतिविधि से आपकी मेल खाती हो। तो चार वाद्य यंत्र ले, ले दिया, ठीक है, जो जो आपको ठीक लगे देख लेना। अब यहां पर आपको क्या काम करना है, चर्चा करो, करो भाई चर्चा, आपस में चर्चा करो कि अलग अलग संगीत समारोह में, शादी में या बर्थडे पार्टियों किसी और में हो, किसका मतलब करोगे। तो इससे कौन सी कॉग्निटिव स्किल का मतलब आपका मेल खाता है। पहला विश्लेषण करना, बिल्कुल विश्लेषण करोगे कि जो भाई आपका ढोल बजता है ये तो हर चीज में बजता है, ठीक है, तो ढोल जो आपका बजाया जाता है और जैसे छुन छुन वो बज रहा है वो शादी में बजाते हुए उसको चलते हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर विश्लेषण कर रहे हो, आप कोई चीज यहाँ पर क्रिएट नहीं कर रहे, सर्जित नहीं कर रहे, आप यहाँ पर तर्क दोगे, लेकिन तर्क जब विश्लेषण करोगे, विश्लेषण में आपके तर्क करने आ जाएंगे और कल्पना नहीं करोगे आप लोग, क्योंकि सामने आपकी चारों चीजें क्या है दी हुई है, तो आप इमेजिनेशन यानी कल्पना नहीं कर सकते, ठीक है। तो आंसर आपका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। जब आपकी शादी हो जाएगी बजवा देना ऐसे ढोल, ठीक है, तब आप विश्लेषण करते हो कि भाई कौन से ढोल वाले को बुक करें, हाँ भाई कौन सा सस्ता बैठेगा, ये चर्चा करते हो ना आप लोग घरों के अंदर, अरे नहीं वो वाला बहुत बढ़िया ढोल बजाता है भाई, ठीक है, उस ढोल पर तो दूल्हा और दुल्हन मतलब हवा में कूदते हैं, ठीक है, तो ऐसे डिस्कशन चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। जब एकल भाषी वक्ता एक समान बोल बोले गए या हाव भाव बोले आ, वाले विचार के भीतर वाक्य औपचारिक से अनौपचारिक स्थिति में जाता है तो वो किससे एंगेज यानी कि संलग्न रहते हैं। अब देखिए मैंने आपको बताया था कोड मिक्सचर यानी कि कोड मिश्रण और आपका ये कोड परिवर्तन, दो मैंने आपको चीज बताई थी। अब थोड़ा सा इनके बारे में समझिए वरना डिटेल में फिर मैं आपको बताऊंगा। देखिए अगर मैं एक भाषा के साथ में दूसरी भाषा का भी यहां पर यूज कर रहा हूं, ठीक है, जैसे मैं बोल रहा हूं कि जो चीज मैं आपको पढ़ा रहा हूं या ये चीजें करा रहा हूं आप लोग बहुत अच्छे से देख रहे हो, तो you are, तो आप लोग सभी गुड स्टूडेंट हो। तो मैंने क्या कहा, आप लोग सभी गुड स्टूडेंट हो, यानी मैंने यहां पर दो कोड है, दो भाषा है, उनका यहां पर क्या काम कर दिया, मिश्रण कर दिया कि आप लोग जो स्टूडेंट हो गुड स्टूडेंट हो, ठीक है, यानी हिंदी इंग्लिश का मैंने यहाँ पर मिश्रण कर दिया। बट अगर मैं यहाँ पर कहता हूँ कि जो चीज मैं आपको समझा रहा हूँ, जितनी भी चीज समझा रहा हूँ, I hope ये आपको समझ, समझ में आ गई होगी, क्योंकि इतनी चीज समझाने के बाद मुझे नहीं लगता कि आपको कोई प्रॉब्लम हुई होगी। And if you have any problem तो बाहर में जाओ, जो करना है वो कर लो, ठीक है भाई, एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको। तो मैंने कहा अगर ये आपको प्रॉब्लम कोई है, होती है तो आप लोग बाहर में जाओ, मतलब इंग्लिश में बोला कि if you have any problem बाहर में जाओ, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया, मैंने एक भाषा बोलते बोलते अपना एक कोड का यूज करते करते दूसरे का यूज कर दिया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका कोड परिवर्तन यहां पर हो जाएगा। यानी मैंने क्या काम करा, पहले मैं औपचारिक भाषा में बोल रहा था कि मैंने आपको ये चीज समझाई, if you have any problem, फिर मैंने क्या कहा अनौपचारिक भाषा नहीं समझ में आ रही, जाओ बाहर में जाओ <laughs> तो मैंने अनौपचारिक बोल दिया। तो क्या हो जाएगा, कोड मिश्रण, कोड परिवर्तन हो जाएगा। बताओ अब इसके अंदर आपका क्या सही हो जाएगा, बिल्कुल ठीक आप लोग दे रहे हो। मैंने क्या काम कर दिया, कोड परिवर्तन कर दिया, सेकंड यहां पर ठीक हो जाएगा, ठीक है। ये मैं सोचना आपको कह रहा हूं बाहर में जाओ, ठीक है, समझा रहा हूं बस आपको एक एग्जांपल से कि कोड मिक्सचर और आपके ये जो परिवर्तन होता है, कोड क्या होता है, और बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, कोई भी लैंग्वेज है उसमें जरूर पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा next question, second last question है हमारा। बच्चों के अपने समुदाय में दूसरों के साथ अनौपचारिक अंतःक्रियाएं, मित्रता और संबंध बनाना भाषा के किस स्वरूप के प्रयोग पर आधारित होता है, वो आपको बताना है। आप लोग भी ये अपने संबंध बनाते हो भाषा के आधार पर, दोस्त हो गए, मित्र हो गए, मित्राणी हो गई, रिलेटिव हो गए, सभी प्रकार के, तो किस प्रयोग पर आधारित है? अनुकूलन, एडेप्टेशन, बिल्कुल जैसे अनुकूलन होता है, अनुकूलन होता है बेसिकली जब एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग बच्चा खुद को डालता है, बट सभी बच्चे एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग खुद को नहीं डाल सकते, ठीक है। जब हम लोग पढ़ेंगे पियाजे के बारे में तब इसके बारे में बात करेंगे। अगला आ गया आपका एसिमिलेशन। एसिमिलेशन यानी आत्मसातकरण, यानी कि जब प्रीवियस नॉलेज के साथ में नई नॉलेज को जोड़ा जाता है, तो यहाँ पर तो बच्चा उनके साथ इंगेज कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर क्या काम कर रहा है, अंतःक्रिया कर रहा है, तो प्रीवियस नॉलेज तो यहाँ पर आ ही नहीं रही। यहाँ पर जो बच्चा कर रहा है भाषा का समाजीकरण कर रहा है, यानी दूसरों के साथ इंटरेक्ट करके, ठीक है, दूसरों के साथ इंटरेक्ट करके मित्रता और संबंध बनाने के लिए भाषा का यूज कर रहा है। जैसा आपके लेव वाइगोत्स्की कहते थे कि जो बच्चा होता है वो सोसाइटी से, समाज से इंटरेक्ट करके चीजों को सीखता है, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड आंसर यहां पर सही हो जाएगा। अब हम लोग आ गए लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन आप लोग एक ईमानदारी से चीज बताइए, भले ही हमने तीस क्वेश्चन डिस्कस करे हो, लेकिन तीस क्वेश्चन में भी कम से कम आपके साठ सत्तर कंसेप्ट यहां पर निकल कर आ गए होंगे। और सिर्फ ये पेपर का डिस्कस कर रहा हूं मैं, मतलब पूरी चीजें डिटेल में तो जा ही नहीं रहा, ठीक है। <laughs> तो आप लोग सोच सकते हो कि हमें मतलब बहुत भंडार भर के क्वेश्चन नहीं बनने, हमें बस डिटेल में और समझ के क्वेश्चन यहां पर पढ़ने होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है, फिर आप लोग अपना स्कोर बताना। शब्दावली यानी जो वोकैब होती है, वोकैब के प्रयोग के संबंध, संबंध में व्याकरण जो होता है वो शिक्षार्थियों को क्या करने की दृष्टि प्रदान करता है, बताइए। वोकैब के बारे में मान लीजिए कुछ भी लिखना है तो ग्रामर यानी व्याकरण शिक्षार्थियों की क्या करने की दृष्टि प्रदान करता है। पहला, शब्दकोशीय बिंदु को अर्थपूर्ण और संप्रेषणात्मक अभिव्यक्ति में जोड़ पाना, बिल्कुल ठीक बात है। मान लीजिए आप कोई भी वोकैब का यूज कर रहे हो, मान लीजिए आपने वोकैब का यूज करा, गुड़ का आपने यूज करा, ठीक है, तो सॉरी भाई, एकदम खांसी हो गई। <laughs> चलो मैं कहाँ पर था इसका आपका, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मान लीजिए मैंने कोई भी वोकैब लिख दिया, फॉर एग्जांपल गुड लिख दिया, बड़ा आसान सा है। तो इसका प्रयोग के संबंध में ग्रामर जो होती है वो शिक्षार्थियों को क्या करने की दृष्टि प्रदान करेगा, तो शब्दकोश या बिंदु को अर्थपूर्ण देगा ना। जैसे मान लीजिए गुड लिखा है तो मैं लिख दूंगा Sachin is a good teacher, ठीक है, या आप लोगों का नाम लिख दूंगा, आप लोग इज अ गुड टीचर, ठीक है। या फिर कम्युनिकेट करने में यानी संप्रेषणात्मक अभिव्यक्ति में जोड़ दूंगा, ठीक है, जैसे मैं बोलकर बता रहा हूं Sachin is a good teacher, तो आपका क्या हो जाएगा, पहला बिल्कुल ठीक हो जाएगा ना। सुनी गई बातों को मौखिक रूप से कहना नहीं, गलत हो जाएगा, ये तो आपका इमिटेशन कॉपी करना हो जाएगा, ठीक है। उच्चतर कक्षाओं में औपचारिक लेखन के प्रारूप तैयार करना, जहां पर उच्चतर कक्षाओं के लिए बच्चों को तैयार करने की बात आ जाएगी उस आंसर को देखते गलत काट देना, बाकी मैं देख लूंगा, ठीक है। अगला है औपचारिक स्थितियों में वृत्तर सटीकता और विश्वास के साथ बात करना। कहां से सटीकता के साथ बात करेगा, और खासकर बच्चों के संदर्भ में आ रही है, नहीं, आंसर आपका फर्स्ट सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये आपके जो पेपर का डिस्कशन था वो मैंने यहाँ पर कर दिया, जो आपका पेपर फर्स्ट है और जो आपका पेपर सेकंड है। यार सीडीपी कर दी मैंने, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड की। मैंने कहा था सीडीपी से आपके बहुत कंसेप्ट निकलते हैं, ठीक है, तो सीडीपी आपके पेपर की जान होती है। लैंग्वेज मैंने आपकी कर दी और कल मुझे टाइम मिलता है, कल मैं ईवीएस के कर दूंगा, फिर मेरी जो आपकी यूट्यूब पर डेली क्लास है वो आपको चालू हो जाएगी। एंड I hope आप लोग इंटरेस्ट ले रहे होंगे, आपको मजा आ रहा होगा, आपको ये पता चल रहा होगा कि एग्जैक्टली हमको पढ़ना क्या है और हमको किस अप्रोच के साथ पढ़ना है, हमको रटना नहीं है, चीजें समझना है, ठीक है। तो आप लोग जो नए स्टूडेंट आए हो तो भैया आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो आप लोगों की क्लास शुरू होगी। बाकी लाइक तो आप लोग मुझे करती हो, वीडियो को भी कर दिया करो, शेयर कर दिया करो अपने दोस्त यारों के पास ताकि उनको पता लग जाए। और जिनको बैच लेना है तो बैच पर अभी भी आपका डिस्काउंट चल रहा है, तो जिसमें सभी सब्जेक्ट के टीचर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए एज ए इंडिविजुअल टीचर सभी सब्जेक्ट पढ़ा पाना पॉसिबल नहीं है, तो आपको फिर उन बच्चों को बैच की जरूरत होती है। सबसे बड़ी बात है फिर कंटेंट यहाँ पर सारा मिल जाता है, फिर उनको कुछ लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी आपका डिस्काउंट चल रहा है, SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION से आप लोग इसको जाकर डाउनलोड कर लेना, अभी आपकी क्लास शुरू हुई है, ठीक है। तो अब लोग आप लोग ईमानदारी से मुझे अपना स्कोर बताइए कितना आपका स्कोर हुआ है आज के 30 क्वेश्चन में से। अगर आज आपका जीरो भी आया ना तो कोई बात नहीं, जीरो से अगर आप लोगों ने रेगुलर चीजें करी, चाहे पेड क्लास में करी, चाहे मतलब मैंने भी जो आपको बताऊंगा, तो आप हीरो जरूर बन जाओगे, ठीक है। पूछे आपका क्या है, मतलब आ, कोई क्वेश्चन हो तो, ठीक है। सर जो ऑफर है पेड क्लास का वो कब तक है? वो शायद आपका छठ पूजा तक था है या उससे थोड़ा आगे, एक बार मैं डेट चेक कर लूँगा, डेट मुझे ध्यान नहीं आ रही आपकी, ठीक है। अच्छा ऑफर के इंतजार में लग रहे हो, ठीक है।
ठीक है भाई, लैपटॉप में चल जाएगी भाई आपकी। तीस में से बीस आए आपके, ठीक है। सर पिछली बार हम आ, कोर्स लिए थे लेकिन सीटेट का एग्ज़ाम नहीं देने गए सर, इस बार कैसे परचेज करें? <laughs> जैसे पहले करा वैसे ही आप लोग इसको कर लीजिए, ठीक है। लेकिन टाइम देख लेना, क्योंकि मैंने कहा हुआ है सीटेट के बाद जिन बच्चों ने मतलब एडमिशन लिया था उनको मतलब नए वाला बैच फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आप उससे पहले वाले के हो, ठीक। लाइव क्लास भाई मेरी आठ बजे होती है डेली, मैं आठ बजे आता हूँ जो मेरी लाइव क्लास होती है, ठीक है। स्कोर आपका ठीक आ रहा है, ठीक है, <laughs> मुझे उम्मीद नहीं थी इतना आपका स्कोर आया होगा, ठीक है। अच्छा देखो डेढ़ घंटे हो गए, डेढ़ घंटे में पता चला, मतलब मुझे पढ़ाते पढ़ाते पता नहीं चलता, कई कई घंटे की मैराथन क्लास भी हो जाती है, ठीक है। I hope आपको भी मतलब जब मतलब पढ़ते होंगे तो आपको भी मज़ा आता होगा, इंटरेस्ट लेते होंगे, ठीक है। तो हमारी क्लास नीरस ना रहे, आप बोरिंग ना रहे, उसके लिए पूरा प्रयास रहता है, ठीक है। सर बहुत गलतियाँ हो रही है भाई, मैंने कहा गलतियाँ तो आपके खुद टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का हिस्सा है, गलतियाँ हो रही है तो ठीक है, इसका मतलब आप सीख रहे हो, तो लर्निंग का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होती है गलतियाँ, इसका मतलब आप सीख रहे हो तो गलतियाँ कर रहे हो। अभी आपकी ज़्यादा हो रही है, धीरे धीरे करके आपकी कम होती जाएगी, ठीक है। तो आपका पॉजिटिव साइन है गलती होना, इसको नेगेटिव मत लो, ठीक है। और पूछिए आपका कोई सवाल है तो, ठीक है। सर जी आप बहुत अच्छे से समझाते हो, ये तो मुझे पता है भाई, ठीक है। और पूछिए आपका चौबीस, हाँ तीस में से चौबीस आए, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। पेपर वन की जगह पेपर टू ले लिया बुसरा फातमी ने, भाई ऐसे आप लोग गलत जो पेपर लेते हो, ठीक है, इसको ठीक से लिया करो आप लोग। तो आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, आपका वो ठीक करवा देंगे, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, हाँ नोट्स वगैरह वो सारी चीज़ें इसी के अंदर है भाई आपकी। स्कोर आपका ठीक आ रहा है महेश, कोई बात नहीं भाई, पंद्रह आ रहा है, ठीक है। सर आज आपकी पहली क्लास लगी, बहुत सुंदर लगा, ठीक है भाई, ठीक है, चलो <laughs> चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूँ आपसे, टाइम मिलता है कल आपको मिलूंगा, आपको ईवीएस का आ, पेपर बता दूंगा। और अगर यार इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मैच में अगर इंटरेस्ट पूरा आ गया तो फिर रेगुलर जो क्लास शुरू हो जाएगी उसमें मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखना, पढ़ते रहना, गुड नाइट, टेक केयर।